बाशन होगा और उसके बाद में हम सब लोगों को आप रिहा करेंगे आज इसी सुच मेरी जी वो गलत हो गया लेकिन एक बाद तो है आज भारत के प्रदान मंत्री जी पहले प्रदान मंत्री भारत के प्रदान मंत्री जी बहुत लंबित वाशन दो तीन आज उनके होगे एक तो पार्लमेंट में हो गया हो एक तो जॉइन कुहां पर सेंटरल हॉल में अब फिर यहां पर तो उन्होंने जो कुछ कहा एक बात तो वो क्रडिट हमको देते नहीं लेकिन मैं उनके नोटिस को लाना चाहता हूँ कि वोमन रिजर्वेशन बिल यह आलड़ी पास्ट इन टू दो दो दोजन टेन लेकिन इसको बादा आ गई तो उसमें वही रुख गया है लेकिन यह पहले थोड़ा यह बैकवर्ड क्लास इसको रिजर्वेशन देने की बाद थी सिवर्ड कास तो इजी था उनका क्योंकि उनको अलड़ी कांसिट्यूशनल रिजर्वेशन रहने के वज़े से वन थर्ड इजी ली उसमें आता था लेकिन बैकवर्ड क्लास इस और उनको इसमें ज़रा थोड़ी सी आगे पीछे होने का संभव इसलिए है कि अनलेस कांसिट्यूशनल अमेंड्मेंट वन थर्ड बैकवर्ड को देने का अगर नहीं होता तो नाचरली वहां के मैलाओं को नहीं मिलता और अगर वो अगर आप नहीं करेंगे तो सिर्फ उन बैकवर्ड क्लास्स को अन्याय होगा कि चुन-चुन के लोग ऐसा करते हैं हमेशा लेडिस के लिए याने बैकवर्ड क्लास के लेडिस में सरुकास लेडिस में उतने पड़े लिखे नहीं हैं और उनकी लिटरसी ये भी साक्षरता भी कम है वो कम रहने के वज़े से और सभी पॉलितिकल सभी पॉलितिकल पार्टियों का मैं एक पार्टि बोलके नहीं बोलता सभी पॉलिटिकल पार्टी की एक आदत है कि महिला पुले तो कमजोर महिला को दे देते हैं जो सक्षम है जो लड़ सकती है अरे सुनो तुमको अरे आप ठिकेट वंधर्ट ठिकेट देते हैं बैटिये यहां वंधर्ड की बात चल रही है यहां वंधर्ड की बात चल रही है मुझे मालूम है सरुलकास के लोगों को बैकवर्ड के लोगों को किस ठंक से पार्टियां चुनती है मैंने तो वो बोल रहा हूं पोच है नहीं कुपट आपको की बात चुनती है आपको की बात चुनती है ओनरेबल मेंबर्ड के बात चुनती है has a point of order please sit down please please Mr. Tewaadi has a point of order Mr. Tewaadi under which rule? Sir, if Mr. Tewaadi is under which rule? Please help me, you are raising point of order under which rule? Okay, we will continue. Leader of the opposition, Mr. Khandge, Mr. Khandge, honorable Leader of the opposition, honorable Leader of the opposition, please. Honorable Leader of the opposition, please please. Honorable Leader of the opposition. Mr. Tewaadi, I have no longer understood what he is talking about. He is saying that कि कमजोर वर्गों के लोपों को हमेशा वो ऐसा टिकेट देते हैं वो पूह नहीं खोलना वोस पार्टी में बात भी नहीं करना ऐसे मैं उसी लिए बोल रहा हूँ सब पार्टी बोला मैं आपके पार्टी को नहीं बोला अरे भाइटी आप मिला माँ आप यह देखिए अरे अरे है सबी पार्टी हिंदुस्तान के हर पार्टी में इसे है इसी ले इसी ले इसी ले महिलाय पीचे है आप उनको बात करने नहीं देते उनके अकोग को आप तभी भी आगे पढ़ने ही ने देते ne no one second one second one second please honorable chlorım about one second one second I Ill come to you please honorable mentions honorable finance minister sir I am sorry I respect the excuse me please please sir we respect the the City of the opposition. But to make a sweeping statement that all parties choose women who are not effective is absolutely unacceptable. I speak on behalf of all our women. We've all been empowered by our party, by our Prime Minister. Roshrapati Draupati Murmuju is an empowered woman. Κाहि नहीं मियर्त, क्वेबर बाडने.. στηव बाडने करते करा फालों नहीं मो임न मेरेस्टी पारे, कि आपने हमेरने के अपनार मेर्ट प्रिछानी ट्रींपरिए, ज़ inver एकन्यूम प्रिम्वेर्फोरिबर पॉरल्ड कॉमेर्रुम्ड्वें प्रावपती मुर्मो जी खोने? I'm sorry, opposition leader cannot please insult people like this, cannot draw differentiation between women. Mahila ke Bait mein, no way, no way. How can you draw difference between one woman and other woman? We are asking for reservation for all women. प्रावपती is a tribal woman, unacceptable. Please, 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 take your seat. Take your seat, take your seat, take your seat, take your seat, please take your seat. Take, take your seat, one second, take your seat. Honorable members, what is being discussed is historic, epochal, justice to half of humanity. Something which the people awaited for decades. Several efforts had been made, as the Honorable Prime Minister indicated. Honorable Khargaji was saying something to which an exception has been taken. I would, Honorable Members, I, minimum I expect, is unanimity, affirmative step, total support to this historic step which is being taken bilatedly and and one second Mr. Tiwadi imagine imagine women of this country in all categories are waiting for it they look up to us we are the upper house we are the house of elders if we don't come to support such an affirmative affirmative legislation all right so I give the floor no one has leader of the opposition nothing will go and record leader of the opposition please go ahead sir thank you answer I will urge you sir sir I will give you one second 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 this is the third point the whole world is the 50% of humanity is the same many are the same long time we have to fructify leader of the opposition leader of the opposition leader of the opposition sir I will give you one second I will give you one second sir the parliament of India the temple of Indian democracy quality is sacred and permanent however as we meet for the first time in Rajasabha chamber in new parliament building this occasion marks a new beginning as far as venue of our deliberations are concerned it is my fond hope that we have fruitful discussion on all matters of public interest and considered deliberations on bills I also hope that in the times to come the fraternity among parliamentarians cutting across the party lines is re-established in order to create a congenial atmosphere and constructive exchange of ideas among lawmakers the need of the nation is that we parliamentarians live up to the people's expectation in addressing their concern sir I am the only trying to do I am the only the people who build the laws that the laws of the law have got to get to get to get to get the I was saying to get to get to get in the people have spoken and to get to get the मुद्धा मानने प्रदान मंत्री जी ने कहा कि फेडरल स्ट्रक्चर है हमारी भारती डिमोक्रसी और फेडरल स्ट्रक्चर को हमने बहुत मजबूती दी लेकिन सब सभी का कहिना आप किसी से भी पूछो कि आपके नित्रत में फेडरल स्ट्रक्चर दिन पर दिन कमजोर होती जा रहे हैं कम ते कम कमजोर होते हैं और जो धर में रहे हैं कम जचत्रिट अच बशची और ऑन में सर्क्र कोजक्ति और गुट्बश थे टो ला hell कि नइसा कि size रहे請 में कि विद कोपेरियोझंटी युपरेशिय। इस निए प्लाज जोची. Sir, my only request with folded hand is, Sir, when Honourable Prime Minister spoke in both the House and even today morning in the Central Hall, the Prime Minister spoke totally apolitical. Sir, sir, he entirely narrated the today's situation and never he alleged against anything and it was very unbiased, balanced speech, sir. At least on the first day, sir. On the first day, at least we can expect can you at least least we can expect from the leader of the opposition that he is a very experienced person, sir. He is an experienced leader. He was eight-time MLA. Let him speak as a statement, sir. That is what we expect from him, sir. His expectation is you will act like a statesman. I will say, you know, here in Delhi what do you do, and what do you do, what do you do? I will tell you. Those all know me. I am sorry. जबान से बात नहीं है, मेरी जबान से बात नहीं है, खड़के जी, राइम मिनिस्टर, खड़के जी, अपने भाशन में कहें, आज दो विच्टतर बात हुई, आपने, एक सेकिन, जरब, प्लीज, आपने कहा इस सदन में, और मैंने आपको कहा, आपने कहा, परदान मंत्री निरेंदर मोदी जी, ने बहोत कम वेकटवे दिये हैं, या आपने कहा, और आपने कहा, कि फॉर्मल दिये हैं, प्रेजिडेंट अड्रेस पर अधर वाईज, अब आज ज़्यादा दे दिये, तो भी आपको अपत्ती होगी, बहुत में आजब दान सिया, जैराम, जैराम, प्रदान मंतरी जी बोल रहे थे किस-किस पॉइंट पर बोल रहे थे वो इस कागस पे लिखके बोल रहा हूं अगर ए फेडराल स्टुक्चर के बारे में या फेडरलिज्म के बारे में अगर वह बात नहीं किये अगर उखे तो मैं विड्रॉव कर लेत देखो अरे मजबूत करने इसलिए मैं ये कह रहा हूँ आप मजबूत करने की बात किये लेकिन एक एक गवर्मेंट को आईसा किरा दिये हर गवर्मेंट को महराश्टा गवर्मेंट को गवर्मेंट को गवर्मेंट को गवर्मेंट को गवर्मेंट को गवर्मेंट को वोन रिकॉर्ड जी ने मेरे पार्लामेटर एफर्स मिनेश्टर बड़े उद्धार तक के साथ कि आज जिस प्रकार के आमने सुरुआब कर रहे हैं एक स्टेस्टमान सी दिखानी चाहिए प्रदान मंत्री जी ने competitive, cooperative federalism के बारे में का, मैं एक उधान दना चाहता हूं सर, 2014 में, 2014 में मई महने में मानने परदान मंतरी जी सपत लिए, तब, तब 14finance कमिशन की निर्णे, उनकी सामने आया, 14finance कमिशन बनी थी पिछले सरकारों में, सर, 10% की, 10% की quantum jump, उन्होंने देखा नहीं, किस राजचा ने उनको भोट दिया एए किसे नहीं दिया नहीं दिखा सर हमें यह किया केँ लिजेगे हैं पराशो तक इन्हों हो ने पिडि दरफिडी धिली में शासन किया कई से राचेते को शासन कर रहते मैं से आशाम का उदा दना च offenders सब्सक्राइब करता हूँ मैं जब बात करता हूँ अगर वो गलत है तो बात में उठके बात कर सकते हैं यहां पर पर सकते हैं यहां प्राइब मिनिस्टर जब आते हैं तो यह कांपुटीशन बढ़ता है तुम सब्सक्राइब करें घरा हुशार रही है कोन आपके पीछे सपर्ट करते है कोन अपके सामने बात इसका थोड़ा फिख्याल दिले जी ऐसा है खरगे जी विशे पर रही है वरना बात दूर तर लग जाएगी इतनी दूर तर लग जाएगी कि वापस नहीं आएगी कौन लेता आता है कितना परवावित होता है सदर सेगन कितना बोलते हैं यह सब को पता है तो प्लीज ओन दे सर्जेक्ट सर यह जो है बहुत से स्टेट में स्टेट में कमजोर उनको किया जा रहा है एक तो जी एस्टी जल्दी उनको मिलती नहीं मन्रेगा का अमांट टाइम ली नहीं जाता है और उनके जो समस्या है चाहे अग्रिकल्चर डिपार्टमेंट हो इरिगेशन डिपार्टमेंट हो चाहे कोई भी डिपार्टमेंट उनको जो ग्रैंट टाइमली मिलना चाहिए वो नहीं मिलता अगर वो नहीं मिला तो क्या हाप फेडरल स्टेट्स को जो स्टेट्स है उनक आप democracy पर विश्वास रखते हो democracy लोगतंत्र के अनुसार चलना चाहते हो और आप लोगतंत्र के बातों के लिroe इतने हैं कि हमने ही किया हमने उसको मजबूत किया यह सब कहिते हो लेकिन जहां जह profitable elected MLA गौवर्मेंटे उन को किराने का काम आपी किया आप इश्या से अलग बठ रहे है मान लिए परतिपर के नेता जी I expect you to please conform to the issue जेको ये नहीं नहीं I am not going to yield I am not going to yield I am not going to yield but you will listen to me I am not going to yield you will listen to me one second since since you have made a very serious reflection concerning the Honorable Finance Minister's Ministry let us respond come on please go ahead thank you very much for giving me this opportunity nothing will go and record accept factually incorrect statement has been made by the opposition leader GST samayi par nahi milta ek dam galat I have even borrowed money and paid the states at least one or two months in advance each time three times he paid in advance there is no money pending for any state on GST no delayed payments on GST I will give you complete data I am sorry and if the states don't give the both the both the Honorable Leader of the Opposition and Honorable Finance Minister will put the documents on record yes substantiating their stand either side do it during course of the day during course of the day sir during course of the day we cannot allow Parliament it is no we cannot have free fall of information to blame like this the statement the statement one second the statement has been categorically contradicted both of them are senior functionalities they are called upon to put documentation on the table of the house during course of the day please go ahead to get a littlepiej Foders पूमे करो डिश्यादक्ष्ठ्ष्ध इसे हैं अलोपी कि एक बर्यादा है इसे हैं विस्त्ध प्रियादा को पत्ब किया गए अब देखी एए अद्द्ध किये अद्द्ध श्मोदध है अगर आप डॉकुमेंट दो गोलेंगे, पूरे मैं C.A.G. के रिपोर्ट के और हमारे स्टेट, हर स्टेट को जो ग्रैंट जाना था, वो सब के कलेक्ट करके फिर बाद में आपको दोंगा. अजिए निए निए निए, निए निए, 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 नि sir but because the leader of the opposition stated so authoritatively he should have the document in his hand without that how did he say please conclude sir conclude this is the first day let us set a good example please sir come on sir come on this is the obstruction why I don't understand why I don't understand and the prime minister is not saying the prime minister is not saying the prime minister is listening but I don't understand but I don't understand sir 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 now this is not the way to shout no no don't get into this habit don't get into this habit don't get into this habit you do it repeatedly Nasir you also do it repeatedly don't do it don't do it sir can you can you have some control over your people my people they are distributing you when you are speaking sir my people are my people are under control but prime minister is not controlling their people please conclude please conclude you do it I don't do it I want to know you and you if you ask the state if you ask the state then you will say whether it is बिंगाल हो चाहे आंद्रा हो चाहे अपना महराष्टा हो जो पंजाब कोई भी किसको करना टका आप मध्य प्रदेश को राजस्तान को पूछो सब को 36 में पूछो सरे सुनिया वो सब अपने अपने पूछेंगे महराष्टा बोले तो है इसलिए बोल रहे हैं ठीक है फिर अ अब आपका जादा वक्त नहीं लेना है अर इस बात को आप धान में रखना चाहे और खास कर प्रदान मंतरी जी इस बात को ध्यान में रखेंगे मुझे विश्वास है क्योंकि नया बिल्डिंग बहुत से कमिया भी है अभी वो ठीक हो जाएंगे आपके नितरुत में लेकिन बढ़िया बिल्डिंग में पहली बार है मैं बहुत जादा समय लेके कुछ बोलना नहीं चाहता शांती के साथ सुबह अभी हो रहा है होने दो तो इसको मैं कॉपरेट करूंगा लेकर एक बात बोलूंगा वो जरूर सुनना चाहिए तो यह जड़ा छोड़ना चाहिए तेरा भी मेरा मेरा तो है ही है दोनु तेरा मेरा बोलकर सबी चीजे अपने ही जोली में अगर डाल लेते कहें और पीछे जो हुआ उसको भूल जाते हैं तो यह अच्छा नहीं है तो कम से कम इसको रहा है ने तेरा ने मेरा हमारा यही हो रहा है ठीक है Sir, we are Ambedkarani on 25th November 1949 में एक बाग कही थी Will Indians place the country above their creed? Will Indians place the country above their creed? Or will they place creed above country? I do not know. But this much is certain that if the parties place creed above country If parties place creed above country, our independence will be put in Jio Party and second time and probably be lost forever. अगर हम creed यह पार्टी के ऊपर रखेंगे State का इंटरस्ट, country का इंटरस्ट छोड़के अगर ऐसा करते गए तो कोई देश जादा दिन आजादी नहीं पासका यह उनका कहना है और इस eventuality, we must all resultly guard against we must be determined to defend our independence with the last drop of our blood this is the saying of Dr. Vahva sahab Ambedkar in spite of so many obstacles at that time also यह हर आदमी चाहता है अपने देश की इज़त बड़े और देश को मजबूत करें लेकिन चंदों गुत्ता लेते हैं उनी का contract है देशभक्ती उनकी contract है और बोला उनका contract है लेकिन आप ये भी देखिए जो समाज में दूसरे लोग भी रहते हैं ऐसे लोग भी देश के लिए लड़ते हैं और आखरी दम तक आखरी खुन का खत्रे तक देश को बचाने के लिए लड़ने के लिए सभी तयार है और हम भी उसमें से हैं हम भी उसमें से हैं there is a great danger of things going wrong there is a great danger of things going wrong times are fast changing people including our own are being moved by new ideologies they are getting tired of government by the people they are prepared to have government for the people and are indifferent whether it is government of the people and by the people ये जो है काहन उस वक्त भी ऐसे समय आए लेकिन देश के लिए सभी एक होकर ऐसी बाते उस वक्त आई तो इसको हम एक होकर देश के अच्छाई के लिए या women reservation हो या SCST reservation in promotion हो या कोई चीज हम मिलके सबको विश्वास में लेके करेंगे तो हर चीज को अगर महीं करा दूसरे कुछ भी नहीं करा ये ठीक नहीं रहता तो anyway एक बात कहिके मैं खतम करता हूँ अपनी बात को समात करता हूँ सर यह भी कोट debate constitution assembly का ही है however good a constitution may be if those who are implementing it are not good it will prove to be bad however good a constitution may be if those who are implementing it are not good it will prove to be bad however bad a constitution may be if those who are implementing it are good it will prove to be good तो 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 अरे ये तो आपके लिए हम हम सब के लिए कहा सो है आप तो उस वक्त नहीं से ना वह एक्जिस्टेंस में क्यों ले रहा नहीं आप आप विचारे वो कहा से था उस वक्त तो नहीं थे सिर्फ एक दो चार इंपोर्टेंट लीडर छोड़के बाकी का इनका हिस्सा ही नहीं उसमें छोड़ दीजे इसलिए मैं आप से विनंति करता हूँ हमको जो कहना है कहने दो उसका उत्तर तो देंगे प्राइब मिनिस्टर इतने मजबूत है एक एक गंटा दो दो गंटे तिन तिन गंटे बोलेंगे और हर दीन बोलेंगे लेकिन मनी पूर में बोलेंगे तो वो कैसा भूँछा प्लीज आए कर्केजी प्लीज़ तर इस सदन के अंदर मैंने अतक प्रियास किया मैंने ये कहा कि आदी रात तक भैस कराऊंगा आपने मोक्य को अवेल नहीं किया लगातार मैंने आपको अन्रोड किया नतीजा ये हुआ कि लोग सभा में परदान मंत्री जी और ग्रेम मंत्री जी नहीं वेक्तवे दिया मुझे कहेंगे मेरा हक होता है अरे माई वहीं रिप्लाइड देखा है मुझे प्रेशानी हुए है कहीं चीजे अगर पहले ही होती प्लीज कम अच ये नोबत नहीं आपी तेंक यू बढ़के जी उसी वक्त में चौप देने वाला था अगर आपको ठीक नहीं लगता तो बात और है लेकिन हम सब मिलके काम करना है अगर मिलके काम नहीं करेंगे देश का उद्दार होने वाला नहीं है थांक यू थांक यू झाल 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 राज्य सभा की कारवाही अब कल सुभा ग्यारा बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई है संसद का विशेश सत्र जिसका आज दूसरा दिन कई मालनों में एते हसिक आज हमने देखा कि संसद के नए भवन में कारवाही का आगाज एक नए संकल्प के साथ हुआ प्रधान मंथरी नरिंदर मोदी लोगसभा की कारवाही शिरू होने से पहले वो लोगसभा पहुँचे वहाँ उन्होंने तमाम सांसदों को सदन को संबोधित किया और इसके बाद राज्य सभा की कारवाही में उन्होंने हिस्सा लिया और कुछ देर पहले ही उनका संबोधन राजसभा में भी हमने सुना राजसभा में नेता प्रदिपक्ष मलेकारजुन खडगे ने भी सदन को संबोधित किया और कुछ पलो पहले ही राजसभा की कारवाही भी कल तक के लिए स्थागित कर दी गई है संसत के विशेश सत्र का आज दूसरा दिन हापी से उपर उठ करके गंभीर बाउधिक विचार मुमर्ष का केंद्र बने और देश को दिशा देने का सामर्त यही से निकले यह स्वाभाविक देश की अपेक्षा भी रहें और लोक तंत्र की सम्रुद्धी में यह योगदान ही उस सम्रुद्धी को मैं अधिक मुल्य वृद्धी कर सकता है अधरे सभावत देजी इस सदन में अनेक महापुर्ष हो मैं सब का उलेक तो न कर पाऊं लेगे लालमादू सात्री जी हो गोविन बल्लब पंत साफ हो लालकृष्ण अर्वानी जी हो प्रणो मुकर जी साफ हो अरुन जेटली जी हो ऐसे अंगिनित विद्वान स्रेष्टी जन और सारवजनी जीवन में वरशों तक तपस्या के हुए लोग इस सदन को सुशोभित किया है देश का मारदर्शन किया है इसे अतहसिक पलो के आज हम सभी गवा बने हैं फिलाल इसी के साथ इस खास पेशकुष में इतना ही नमस्कार ये सर्फ एक भवन नहीं एक सो चालीस करोड भारत वास्यों के आकांशाओं और सपनों का प्रतिविम्ब है ये नया संसत्भवन योजना को यथार्थ से नीती को निर्मार से इच्छा शक्ति को क्रिया शक्ति से संकल्प को सिद्धी से जोडने वाली एहम कड़ी सावित होगा ये नया संसत्भवन इस विश्वास को नई बुलंदी देने वाला है ये विक्सित भारत के निर्मार में हम सभी के लिए नई प्रेरा बनेगा ये संसत्भवन हर भारती के करतव भाव को जागरित करेगा यहां होने वाला हर निर्मार आने वाली सद्यों को सजाने संवारने वाला है यहां होने वाला हर निर्मार आने वाली पीडियों को सशक्त करने वाला है यहां होने वाला हर निर्मार भारत के उजव्यस भविश्य का आधार बनेगा इस नए संसद्धोन की हर ही हर दिवार इसका कान-कान गरीब के कल्यान के लिए सब्सक्राइब संसद्ध के इस नए भवन में बनने वाले एक नए कानूं भारत को विश्य भारत बनाएंगे इस संसद्ध में बनने वाले कानूं भारत को गरीबी से बहार निकाले में मदब करेंगे इस संसद्ध में बनने वाले कानूं देश की युवाओं के लिए महिलाओं के लिए नए अवसरों का निर्मार करेंगे संसत का ये नया भवन नए भारत के स्रजन का आधार बने एक सम्रुत्य ससक्त और विख्षित भारत निती न्याय सत्य मर्यादा और कर्तव्य पत्पर और ससक्त होकर चलने वाला भारत कर दो नमस्कार मैं दीक्षा कोली और इस वक्त हम माजूद हैं संसत के नए प्रांगन में इस एरिया को कोट्याड एरिया कहते हैं दरसल जब हम किसी भी भवन का निर्मान करते हैं उस सपने को देखते हैं तो उसे मूर्त रूप देने से पहले उसके एक परिकल्पना को तयार किया जाता है जो उस परिकल्पना को तयार करता है ये समझ लीजिए जब वो कलम उठाता है ये ज़रूर बदा देता है कि हाँ यह हू बहू ऐसे ही दिखने वाली है चिया मैं बात कर रही हूँ संसत के नए भवन की और आज हमारे साथ हैं इसी भवन की आर्किटेक्ट बिवल पठेल जी तमश्कार सर बहुत-बहुत स्वागत है आपका संसत टीवी पर सर शुरुवात से बात करते हैं दिल्ली की ही बात करती हूँ क्योंकि इस वक्त हम दिल्ली में ही है कहते हैं दिल्ली हिंदुस्तान का दिल है 1931 की दिल्ली को गर देखा जाये जो बिल्कुल इंपिरियल स्टाइल में बनी थी उस दिल्ली में रिवांप करना एक बड़ी चुनोती लेकिन आपने अगर मैं कहूं कि spectacular heritage space के बीच में आपने एक diamond तयार किया है तो यह गलत नहीं होगा पर यह कितना बड़ा challenge था इसे तयार करना इसे बनाना और वो भी ऐसे कि जो already existing है उसे कोई फर्क ना पड़े इसके बारे मैं सोचना चालू किया तो यह तो ख्याल थाई कि एक बहुत बहुत important heritage setting में हम नहीं पार्लामेंट बनाने जा रहे हैं यह heritage setting है जो पूरे हिंदुस्तान के दिल में बसी हुई heritage setting है बनाई थी ब्रिटिश लोगों ने पर हिंदुस्तान के लोगों के दिल में भी है तो यहां पे जबी नई पार्लामेंट बनानी थी तो ऐसे बनाना था कि heritage disturb ना हो और साथ साथ में एक अपना सा बिल्डिंग भी एक बने जो हिंदुस्तान के heritage को reflect करे अपने nation को reflect करे और इस story में एक हिंदुस्तान की स्टोरी को आगे बढ़ाए तो यही तो एक चैलेंज थी और जबी हमें बताया गया कि हमें यह करना है तो यह बहुत आनंद भी था और बहुत बड़ी क्योंकि यह बिल्डिंग अभी इसके साथ पूरी हिंदुस्तान के होपस जुड़े हुए हैं प्राइम मिनिस्टर का विजन जुड़ा हुआ है तो इस वेरी चैलेंजिंग प्रोजेक्ट लखी लिए ऐसा था कि मेरी साथ मेरी टीम बहुत देर लॉट वेरी वेरी केपबल कॉंपेटेंट पीपल वर्किंग विच मी में एक लीडर्शिप देता हूं यह टीम को पर यह ऐसी चीज हो नहीं सकती है इव दिस इस नौट टीम वर्क डिजाइन में डिजाइन के साथ कॉंट्रेक्टर सीपीड़ी मिनिस्ट्री सभी को मिल के खाम करना है तभी यह चैले जिसमें आपने भी पार्टिसिपेट किया था क्या ऐसा कुछ हुआ था येस एक कॉंपिटेशन थी जिसमें पूरे सेंट्रल विस्ता के रिवैंप की कॉंसेप्चुल डिजाइन तेयार करनी थी कि यह पूरा जो एरिया है वो पूरे एरिया को एक टूटली रिवैंप करक एक बहुत ही इंपोर्टन्ट गवर्नेंस इंफ्रस्ट्रक्चर बनाना था यानि लेजिसलेटिव कॉंप्लेक्स, एक्जिग्यूटिव कॉंप्लेक्स, पुरानी जो ओफिसेज हैं उसकी जगें काफी सारे सेंट्रल गवर्मेंट एंप्लोईज इसके साथ बहुत बढ़ी पब्लिक स्पेस है बीच में, जो आज अपने कर्तवियापत कहते हैं, पुरान नाम था राजपत, तोनों साइट पर बहुत बड़े इंपोर्टन्ट गार्डन्स है, जो देली के लिए इंपोर्टन्ट है, तो एक बड़ी पब्लिक स्पेस भी थी, तो यह पब्लिक स्पे की सीट है, वो रैसीना हिल के ऊपर है, नॉर्थ ब्लॉक, साउथ ब्लॉक, राष्ट्रपती भावन, राष्ट्रपती भावन तो खेर, फिर्स सिजन अप थे कांट्री है, पर इस गवर्मेंट ओफिसे आप अफिसे आप ए हिल, जैसे प्रिटिक स्पेस को करना था, तो यह प्राइम मिनिस्टर का विजन था कि इसको इनवर्ट कर देना है, उपर लोग होने चाहिए, सरकार नीचे होने चाहिए, तो हमने सोचा कि इस इस इपूरी सरकार की स्पेस बने, तो यह इनवर्जन भी एक बहुत इंपोर्टन पार्ट है, यह प्रोजेक का, तो उसके आगे यह जो पार्लमेंट का है, बिल्कुल, संसत का नया भवन, अब मैं संसत के नया भवन पर आती हूं, जब इनीशली आपने यहां पर आकर रहकी किया, आपको पता चला यह प्लॉट है, जिस पर कंस्ट्रॉक्शन का काम होना है, यह बिसिकली ट्राइंगुलर शेप का अगर हम संसत के नया भवन को देखें, जो अब नया भवन तयार हुआ है, वो त्रिबुज आकार है, तो क्या यह जो शेप है, ट्राइंगुलर शेप, त्रिबुज आकार, क्या इसका कोई स्पेसिफिक रीजन था कि हमें इसी में ही कंस्रॉक्शन करनी थी, या फिर अगर के नया भील्डिंग बना सकते हैं, पर पहले तो स्टडी किया पुराने बिल्डिंग का, पुराने बिल्डिंग तो पार्लमेंट था ही नहीं, वो तो कॉंसिल हॉस बनी थी, वह पे, यह तो वी अड़िप्टे इट इट फोर पार्लमेंट अव इंडिया, अभी उसमें कां 242 people sitting, तो बहुत ही stressed facilities है, काफी सारी offices है, काफी सारी other infrastructure है, and it is a building which is wonderful, but it was never meant to be Parliament of India, it was meant to be council house of the British शरकार, उसको अपने एड़ेप्ट कर लिया है, आज we are thinking of that as, so जब ही study किया तभी पता चला कि नया बिल्डिंग बनाना ही होगा, क्योंकि if the Parliament is to be, if लोगसभा, राजसभा are to be expanded, तो वो तो पुराने बिल्डिंग में आशक्या है, तो नया बिल्डिंग करना पड़ेगा, फिर हमने यह सोचा कि नया बिल्डिंग करते हैं, तो भाजु वाले प्लॉट में ही क्यों नहीं करें, क्योंकि यह बाजु वाले प्लॉट है, उसमें करें, और साथ साथ में करें, तो दोनों बिल्डिंग एक कॉम्पलेक्स बन जाएंगे, और past और present and future are all tied up together, and दोनों बि we started doing that, it became clear के दो बिल्डिंग साथ में मिल जूल के चलना है, एक पार्लमेंट कॉम्पलेक्स बना रहे हैं, एक नहीं पार्लमेंट नहीं बना रहे हैं, पार्लमेंट कॉम्पलेक्स बना रहे हैं, और दोनों आपस में, they should be sitting comfortably next to each other, they should not compete with each other, तो how to match them, but not copy old parliament, copy नहीं करना है, यह अपना हिंदुस्तान का पार्लमेंट, it has to be different, and at the same time, it respects the heritage, so it is an approach of that sort, तो हमने जो बार का व्यू है उसमें, we have also taken the stone to be similar, अब बिल्डिंग का साइज देखोगे, तो हाइट वाइट भी उन से मैचिंग है, तो दोनों एक जैसे लगे की, हाँ, हो सकते है, दोनों साथ मे अपना पार्लमेंट कांप्लेक्स है, अब प्लोट तो ट्राइंगूलर था, तो उस और रिक्वार्मेंट काफी जादा थी, तो इसमें ट्राइंगूलर बिल्डिंग, maximum is the best option, साथ-साथ में यह जो circular, ऐसे बिल्डिंग बनते हैं, जैसे अपने टेंपल्स होते हैं, इसको अपने टेंपल ओव डेमोकरसी बोलते हैं, तो ऐसे बिल्डिंग को काशेप एक प्राइमरी फॉर्म से दिया जाता है, जैसे उसमें सर्कल है, इसमें अपने टेंपल्स होते उसमें स्क्वेर्स पे पैटर्न्स बनती हैं, तो इसमें हमने डिसाइड किया, कि प्लॉट है ट एक में लोग सभा रहेगी, एक तीसरा जो कोना है, जिसमें जो अपने खड़े हैं यहां पे, यह जो खोट्याड है, यहां पे परल्लामेंट में बहुत इंपोर्टन्ट है, लोग मिलते हैं, बाते करते हैं आपस में, तो यह उनकी काफे और डाइनिंग स्पेस, लाउंज तो यह सेंट्रल लाउंज, जो पुरानी बिल्डिंग में वो सेंट्रल हॉल यह काम कर रही थी, तो यह इस इस दे एक्रिवेलेंट अफ टेट स्पेस हीर. संसत के विशेश सत्र का कामकाज और ने संसत भवन में काम की शुरुवार, वो भी गड़ेश चतुर्थी के शुमोहुरत के साथ, लोकतंत्र के उसी मंदिर में संभव है, जो देश विचारों से सनातनी हो, जहांके लोगों में बस्ती है, वसुधैव कुटुमकम की भाव और जहां गुझता है सत्यमेव जैते, जहां एक तरफ इतिहास का साक्षी बना है हमारा विशाल, पुराना संसत भवन, तो वहीं आकांशी भारत का नया संसत भवन, जिसकी दिवारों पली की पंतियों से समझने की कोशिश करेंगे, विकास और विरासत के इस अद्भुत स प्रणगम को करोड़ भारत वाच्व एक, खाकांशाओ, और सपनो का प्रति बिम्ब है The two parliament buildings are not only priceless images of Indian democracy, but also signify that change is the only constant. On the one side is history. There stands a heritage that has been there for over 100 years, bearing witness to India's journey from bondage to freedom. It is in the central hall of this building that India officially attained its freedom at the midnight of 14th and 15th of August 1947. It has stood witness to India's progress as a free nation over 76 years, making of the Indian constitution the glue that binds all of us. All the laws that India enacted to govern its people, it has seen ups and downs. Governments formed and replaced. What has withstood all through are the core democratic values the temple of democracy is meant to strengthen. On the other side is this towering structure, an example of modernity. In a way, it is like passing of a baton. For life to remain relevant, both heritage and modernity are essential. Both have their place and significance. They say the flow of time brings change and today we are witnesses to that change. You and I, the people of the country. The new parliament building was inaugurated by the Prime Minister on the 28th of May this year. And with a special session, this magnificent structure is hoped would truly come to life with debates, discussions and deliberations on matters that concern every common man of the most populous nation of the planet and also its largest democracy. It is said that today's efforts shape tomorrow and if these opportunities are embraced, they become the foundation for significant changes. The new parliament building is a testament of India's ingenuity, its technology, its architecture, its resources. Now let us all hope that it takes us on an enlightened path where India is recognized not only as the largest but also the greatest democracy on earth. इस्वी शिएकले कि Dashalda साल 1976 में 52W सम्मिधान संशोधन के माध्यम से अपनाए गए मौरिक करतव्यों का भूल उत्धेश्य, नागरिकों को सम्विधान का पालन करने के लिए प्रेरित करने और आदर्ष विचारों को बढ़वा देने का है आई आपको बताते हैं सम्विधान में वन्नित नवा मौलिन करतव्य क्या है नौवा कर्तव्य है सार्वजनिक संपत्य को सुरक्षित करना और हिंसा से दूर रखना सरकार की संपत्य जैसे की ऐसे भवन या संपत्यां जिनका प्रियोग जल, प्रकाश, शक्ति या उर्जा के उत्पादन और वित्रन के लिए किया जाता हो देल संबंधी प्रतिष्ठान, खान या कारखाना, सीवित संबंधी कारिस्थल, लोग परिवन या दूर संचार का कोई साधन या संबंध में उप्योग किया जाने वाला कोई भवन, प्रतिष्ठान और संपत्य सभी सार्वजनिक संपत्य के अंतर गताते हैं एक जमिदान नागरिक होने के नाते, यह हमारा करतव भी है कि हम इन्हें सुरक्षित रखें और हिंसा से दूर हैं इतना ही नहीं, लोगों को ऐसा करने से रोकने के लिए लोग संपत्य नुकसान निवारण अधिनियम 1984 सी भी बनाया गया है इस अधिनियम के अनुसार अगर कोई व्यक्ति, किसी भी सारुवजनिक संपत्य को दुरभावना पूर्णक्रत के द्वारा नुकसान पहुंचाता है तो उसे पाँच साल तक की जेल, अधुआ, जुर्माना या दोनों सजाओं से दंडित किया जा सकता है अगर कोई प्रोटेस्ट लॉज करने के लिए प्रोपर्टी को डैमेज पहुंचाता है तो उसकी रिकवरी के लिए उसको सजा देने के लिए कानून में 1984 में परले में ने जो कानून बनाया उसमें प्रवाधान रखा गया यगर कोई प्रोपर्टी प्रोपर्टी को डैमेज करता है तो उसको 5 साल तक की सजा हो सकती है जिसमें मिनिमम सजा का 6 महीने का प्रवाधान है अक्सर देखा जाता है कि विरोध के नाम पर सबसे पहले सारवजनिक संपत्ती को निशाना बनाया जाता है और उसे नुकसान पहुचाया जाता है जबकि मूल कर्तव्य में कहा गया है कि हमें हर हाल में सारवजनिक संपत्ती को सुरक्षद रखना है यदि कोई सारवजनिक संपत्ती यथा बस इमारत आधी को नुकसान पहुचाने के कोशिश करता है तो उसे रोकना चाहिए सरकारों ने कुछ अपनी तरफ से कदम लिये जैसे कि यूपी में किया गया डी फेम करने की बात की गई डी फेम दी नेम की बात की गई यह एक अच्छा प्रवाधान है और सुप्रीम कोर्ट ने भी इसका संग्यान लेते हुए 2019 में एक जज्च्मिंट दिया था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा था कि कि किसी को भी आप अपना डिमोंस्ट्रेशन कर सकते हैं अपना एंगर एक्स्प्रेस कर सकते हैं गौउर्मेंट के सामने आप हड़ताल कर सकते हैं वो आपका fundamental right है लेकिन आप किसी भी तरह से public property को damage करेंगे तो आपको liability होगी कि आप उसके लिए शती पूर्ती करें महात्मा गांधी के शब्दों में मौलिक अधिकार वे जिम्यदारिया हैं जिनहें नागरिकों को अध्यन्त समर्पन और सची मानदारे के साथ पूरा करना चाहिए ऐसे में ये सपष्ट होता है कि कर्तव्य और अधिकार आपस में एक दूसरे के साथ खुले मिले हैं अधिकार व्यत्ति को कर्तव्य के शर्ट पर ही मिल सकते हैं महात्मा गांधी की इस बात को प्रधानमंत्री भी दोहरा चुके हैं महात्मा गांदी कहते थे कि हमारे अधिकार हमारे वो कर्तव हैं जिने हम सच्ची इंटिग्रीटी और डेडिकेशन के साथ पूरा करते हैं आज अमरित काल में जब हम आज़ादी के 75 वर्स पूर्ण करके अगले 25 वर्सों की यात्रा शुरू कर रहे हैं तो समीधान का ये मंत्र देश के लिए एक संकल्प बन रहा है आज़ादी का ये अमरित काल देश के लिए कर्तव्य काल है चाहे व्यक्ति हो या संस्ता है हमारे दाइत्व ही आज हमारी पहली प्राक्तिक्ता है अपने कर्तव्य पत पर चलते हुए ही हम देश को विकास की नई उंचाई पर ले जा सकते हैं मौलिक कर्तव्यों का उदेश, देश के प्रतेग नागरिक को एक निरंतर अनुस्मारक यानि की रेमाइंडर के रूप में यह बताना है कि सम्विधान ने विशेश रूप से उन्हें कुछ मौलिक अधिकार प्रदान किये हैं लेकिन नागरिकों को लोकतांत्रिक आचरण और लोकतांत्रिक व्योहार के पुनियादी मान्दंडु का पालन करने की भी आवशित्ता है नमस्कार मेरा नाम फरीद कमाल उदीन शेख है मेरी कंपनी का नाम गोल्ड फिंगर एस्टाबिश्मेंट प्राइवेट लिमिटेड है हमें वर्क ओर्डर बिला स्टोन क्लाडिंग वर्क्स का 2020 March जिसके अंदर हमको सांसद भावन में जुड़के मैनत करके खुशी से काम करने का आउसर मिला है ये काम हमने सबसे पहले वर्क ओर्डर मिलने के तुरंट ही हमने पत्थर का जो सेलेक्शन था जो बेस्ट कॉलिटी पत्थर को हमको लाके यहां पे इस्तिमाल करना था हमने पहले उसके ओपर ध्यान दिया को मांच उसको मांचम नंस मेне शाइव नि relig करके इस ब्लॉक को वहां से निकलवाई rok ऑर athletics यहां पीज़ किया जो हमारे काम का तर घुमिना स्ट्रकर किया जो हमारे काम करेंसको भूसाईट करके उसकو had Future इसमें L Corner, Round Column, Octurnal Column, जो बनने थे उदेपूर. हमने उदेपूर फेक्टरियों भीजवाया और उदेपूर फेक्टरियों के ने स्पेसल मसीन इसके लिए लगी. साइट पे पत्थर आगया, साइट पे पत्थर आने के बाद चैलेंज स्टार्ट होता है यहां से, कि हर एक पत्थर को उसके रिक्वाइमेंट के हिसाब से हमारे टीम तक पहुँचाना, वो कब कितने क्वाइंटिटी में कैसे पहुचेगा, कैसे लगेगा, ड्रॉइंग के ह इस वह 누क יक्साब से लग रहें यह इन्षूर करना मेरे काम था, पत्थर मकराना मार्वल, सर्मत्व घौल पूर सAnnड इस्टोन, रैड इस्टोन, बेज इस्टोन, सब को प्रोपर तरीके से क्वाइनटिटी चेक करना, Makrana Marble Flooring Work Flooring Work में यह सेप की साइज यह बहुत ही खास पत्तर है Center for area में मैंने Makrana Marble का काम देखा इस पर यह क्या था कि यहां पर कि यह जो टोन जो लगे है यह एसपर ट्राईं के साफते जो जो फ्रेम लगे हुए जैसे अमें पिक्चर में मिला था, एक चेक्ट वैसे दिखे हैं. मुझे गोलफिंगर के तरफ से जितने भी सेंटर फॉर एरिया में क्लाइडिंग के वर्क थे, वो मुझे दिये गया हैं. पुरे रिस्पॉंसबिलिटी से वर्क को कंप्लीट करने के लिए. जब मैं इस वर्क को कराने के लिए अपने टीम के साथ इस एरिया में प्रजेंट हुई, तब मुझे लगा कि यह मुझे बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और मुझे पूरे लगने के साथ इसे कंप्लीट करने हैं. फिर मैंने अपने टीम को अच्छे से लिड किये, लिड करने के साथ मैंने टाइम तू टाइम हर एक वर्क का एक टाइम पिरिएट मैंने पर्टिकुलर सेट किया, दैन उसके साथ मैंने उसको परजेंट किया। और ये काफी गर्व के बात होती है कि इतने बड़े संस्भावन को बनाने में और इस एरिया को मेरे युगदान रहे इस एरिया में ये पत्थर हम आठ साथ आठ आदमी लेके आए हैं अच्छे सफाई करके सीलर्स लगा के मजबूती से लगाया है इसमें कोई दिक्कत नहीं और अपने मन से लगाया है कि अभी गिनने के नतीजे में नहीं है इसमें कितना लोड दिया जाए फिर भी ये कुछ नहीं होगा इस मारे दो कोट उसके बाद में जो अपना मसाला है कैमिकल है उसको बढ़िया मसीन से मिलाया मसीन से मिलाने के बाद में उसको नीचे मतलब लेवल किया लेवल करने के बाद में पत्थर को उसको चेक करवाया अपना पत्थर ठीक है या नहीं है उन्होंने बोला ठीक है सब को चेकिंग करवा के फिर उसको मतलब फिट किया, फिट करने के बाद में वो बारे गंटे में सुकता है, बारे गंटे में होने के बाद में फिर उसको चेक करवा, जब उन्होंने पास किया, उसके बाद वो किलिर हुआ, यहां पे बहुत हेबी स्टोन थे, उसको लेकर के उपर लेकर के लगाना बहुत जादा टफ था उसमें हम लोग जाद़तार इन्सवर करबते हैं कि किसी को तकलीफ ना है वो इस्टोन उपर से फॉल भी हो सकते हैं गिर भी सकते हैं तो इसके इसके लिए हम मालोग उपीर पुरा इंसॉर करके औरूपर इस टोन उठायते थे और सेफ्टी का यहां पर प्रोपर ध्यान अखा गया हमारी भी टीम ने बहुत मदद किया हमारी जो हमारे वर्कर थे वो लोग भी बहुत अच्छे से हमारी बातों को समझे और सेफ्टी में रहे और मुझे बहुत खुशी है कि मुझे ये पार्लेमेंट प्रोजेक्ट पर काम करने को मिला। करने के लिए मैंने मेरी कुछ युगदान दिया दिन रhyप करके मैनत करके इसको मने पूरा करVIाने के लिए एक चलेंजे के रूप में वित्סो कर किया। आज हमारे लिए, हमारी कमपनी के लिए बहुत गर्फ की बात है कि SANSAT BOWON जैसे प्रोजेक्ट में प्रेस्टीजिस प्रोजेक्ट के अंदर हमको मौका मिला हमने इसको बखोबी निभाया और आज हमारे रूह से हमको खुशी है कि हमने ऐसा काम किया है मेरा ये सहबा क्यों है कि टाटा प्रोजेक्स द्वारा मुझे नए संसर भवन का नीमान का कारिया में योगडान करने का मुका मिला मेरा प्रोजेक्स में चिंबेदारी है सही मठीयल साइट को पहुचाना सही स्कील लेबर्स, वरकर्स को साइट पे पहुचाना सही कॉंट्राक्टर्स को दून गा यह जब कारिया हमने स्टार्ट किया पाल्लामेंट बनाने का उस समय हमारे ज्यान में एक चीज हमने पक्की रखी और वो था आत्मनीगोर भारत मेकिन इंग आदे चूंकि यह भारत के लिए और भारत की जंता के लिए बन रहा था सो उसमें भारत के लोगों पूने चाहिए भारत का बटीरियर पूना चाहिए जिस टाइम फ्रेम में यह कारिया करना था उसमें उस कॉंडिटी का स्टोन लाना था जो बिल्डिंग से होती है इनके जो कॉंडर्स होते हैं जनरले हम जो स्टोंड स्लगाथे वो हम दो पीस में लगा दें ये बिल्डिंग के कारिय में हमें संसर बावन में एक पत्थर में से काटके उसको एकần का पीस लगा है. जहां भी Конवर्स है और ऐसे बहुत सारे हमने इस काम धी लिए जो सट्ट वेंडर है और स्टेस्ट माइन से हैं. और उसके जो कॉआटने के लिए उसके कई सारे फैक्टरीज जिसकी हमने पुरी उनकी गुनुवत्ता का एनालिसिस किया और ये बहुत बारिक प्लानिंग होता है विकोज आप जब कुछ लगा रहे हो तो साइट से एक मेजरमेंट जाता है उदर से आपको ब्लॉक सिलेक्ट करने करते हैं वो ब्लॉक माइन् फैक्टरी में भेजना है और वहां से वो शेप में लेके उसको प्रॉपर ट्रिट्मेंट करके पैकिंग करके आपको साइट पे डिलिवर करना है और ये प्रोजेक्ट में जब जो ये कारियर था उसमें हमारे पास जस्ट इन टाइम उसी समय तो हर एक चीज को बहुत हमने इस कारियर के लिए गोल फिंगर को ये जिम्मेधारी दी थी और जो काफी सारे काम हंदुस्तान में करते हैं स्टोन के और उन्होंने बकायदा बहुत सही तरह से ये समय पे और सही कौलिटी के साथ काम करके दिया सुनते हैं वो बात सबकी राज किसी किसी के आगे खोलते हैं ये पत्थर हैं जनाब और पत्थर भी बोलते हैं नमस्कार आप देख रहे हैं संसत टीवी और आपके साथ मैं हूँ दीक्षा कहुली इस वक्त हम वाजूद हैं संसत के नए भवन के सेंटर फॉयर एरिया में इसे डायमंड एरिया भी कहा जाता है ये एरिया इस भवन का बहुत खूबसूरत एरिया है वैसे तो इस भवन का हर कोना बहुत खूबसूरत है लेकिन जाने क्या है इस एरिया में कि यहां की चमक ही दिराली है और इस चमक को चारचान लगाते हैं यहां के पत्थर आईए इस कारिक्रम के बाध्य हम से जानते हैं इन पत्थरों की कहानी ये पत्थर माइन से आए, कैसे ये प्रोसेस हुए, कैसे तै किया गया कि यही पत्थर यहां की शोभा बढ़ाएंगे और वो कौन सी कमपनी है जिसे ये काम मिला और कैसे उन्होंने डेडिकेटिडली इस काम को किया और सही समय पर पूरा किया आज हमारे साथ हैं गोल्ड फिंगर के डिरेक्टर फरीद शेक साहब बहुत बहुत स्वागत है आपका सर बहुत बहुत शुक्रिया कहते हैं जिन्दगी में बहुत से सपने होते हैं और उन सपनों को हम पूरा करने के लिए ताउम्र उनके पीछे भागते हैं लेकिन जिन्दगी का एक मकसद होता है कि हम जिन्दगी में कुछ बड़ा तो जरूर करेंगे लेकिन जब बात देश की हो और देश के लिए कुछ करने का मौका हो तो हम सबसे पहले अपने कदम आगे बढ़ाते हैं क्योंकि country first ऐसे में जब लोकतंत्र का नया मंदिर उसका निर्मान कारे शुरू हुआ और आपको मौका मिला कि आप इसमें अपना contribution देंगे छे पुष्टों से लगाता आरा पत्थरों की भाषा समझ रहे हैं और जब आपको ये काम मिला तो कैसी feeling आई कैसे शुरू हुआ ये काम क्या है इसके पीछे की कहाने बहुत बहुत शुक्रिया आपने हमको मौका दिया इस चीज़ के लिए ये जो पत्थर है ये पत्थर सुर्फ बोलता नहीं ये पत्थर सुनता भी है और ये पत्थर महकता भी है और ये पत्थर दुनिया का सबसे खुबसूरत पत्थर जितने मौनिमेंटल प्रोजेक्ट बने है ये पत्थर लगा है जो है मकराना वाइट मार्बल ये प्रोजेक्ट जब हमारे पास आया था तो हमने एक दिल में सोचा कि बहुत तो काम कर चुके कुछ ऐसा काम कर दें कि जिसके लिए पुछते याद रखे कि कुछ काम ऐसा किया था तो ये मौका मिला तो हमने वो मौका गवाय बिना जो हमको लगा जो बैतर हो सकता है जो इस जगा के लिए अच्छे से अच्छा हो सकता है हमने वो कोशिश करी इसके अंदर सिलेक्शन जो मटीरिल का हुआ माइन्स का सिलेक्शन हुआ blocks का selection हुआ, यह जितना material यहां पे लगा है, यह सब special मुर्ती जो बनती है, जो पत्थर लगते है, मुर्तियों के पत्थर के blocks में से, हमने इसको काट काट के निकाला है, slaps के अंदर, और यह जितना भी marble है, यह पूरा sorting करके आया है यहां पे, first quality, makrana white marble जिसको बोलते है, वो इसकी खासियत यह है कि यह धूप में भी लगे तो थंडा है और च्छाओ में लगे तो भी थंडा है, इसकी thickness हमने decide करी, कि जितना thick रहेगा, उतना strong रहेगा, उतना थंडक रहेगी marble में, नहीं तो क्या है, normal thickness का marble ऐसा रहता है, कि आगे पीछे होता है, तूटता है, damage होता हमने एक thickness decide किया इसके अंदर कि इसको derive करने के लिए, इसकी safety factor देखने के लिए, यह जबके सबसे hardest material है, हमने mine से इसको निकाला, process किया, CPWD, Tata की team, architect की team, mines पे गई, block select करी, block select करके, उसमें से process करके, हमने यह सब चीजे लाई है, इसकी approximate thickness है, 30 mm thickness, जो marble की है, उसकी safety factor के लि ताके और safety हो जाए, ताके हमको 100 साल तक इसको देखने की जरूरत नहीं पड़े, आपने कहा कि यह मकराना white है, यह पूरी दुनिया जानती है कि मकराना का जो marble हो सबसे खूबसूरत होता है, सबसे ज़्यादा चमक होती है, सबसे ज़्यादा white होता है, लेकिन जब यहाँ इस पत्थर को लगाना था, उसके लिए बेहतर पत्थर हो, सबसे खूबसूरत पत्थर हो, क्योंकि माइन से जो ब्लॉक निकलते हैं, वो सब अलग-अलग होते हैं, लेकिन क्योंकि यूनिफॉर्मिटी भी बनानी थी, क्योंकि यह कैसी जगा पर यह हम पत्थर लगा रहे थे, वो ब्लॉक सिलेक्शन ऐसे थे के एक पिट के, एक पोजिशन के, एक ग्रेंज के, एक पिट का मटीरियल था, पूरा, नैचरल मटीरियल में जो वेरियेशन आता है, उतना वेरियेशन इसमें भी था, हमने ब्लॉक की कॉंटिटी जितना हमको तकरीबन यहां पे दस स्कूरिट में उसके लिए मेटीरियल की मााइनिंग करा थे, तकरीबन बीस हजार स्कूरिट, ताके हमको जो हमारा सिलेक्टेट कॉलिटी है, और कॉंटिटी है, वो हमको मिले, हमने उसके लिए मेटीरियल के ब्लॉक सिलेक्शन की है, यहां से CPWD की टीम, TATA प्रोजेक्श की टीम and architect की HCP की टीम साथ में वहाँ पे गई वहाँ पे उन्होंने ब्लॉक की sorting किये पहले यह ऐसा नहीं है कि पूरा material जैसा माइन से निकला है वैसा है यह माइन्स के अंदर blocks निकालने के बाद sorting किया गया 20,000 square feet का material निकाला गया जिसको हमने cutting कराया process कराया उसको बाद में उदेपूर भीजा गया उजह उदेपूर जाने के बाद वहाँ पे जब polishing हुआ पॉलिश होने के बाद जो variation आया उसको भी sorting किया गया तो वह जो 20,000 foot था वह आ गया 10,000 square feet पे जो हमको एकसे जो quantity exact चाहिए थी हमने तो वह हिसाब से इसकी planning करी क्योंकि हमको पता था कि variation तो है being a natural material जो variation आएगा और इसमें जितना प्रेमिंग के बीच में लेंग की है और साथी इसके बीच में हेक्सागन के जो छोटे-छोटे pieces हैं वो इसकी खूबसूरती को और बढ़ाते हैं तो कुल मिला के अगर इस पूरे process को समझा जाए तो आपने इसमें कितने manpower को यूज किया कैसे इसकी कटिंग की गई और ये जो छोटे hexagon pieces हैं इसके लिए किन मशीनों का प्रयोग किया क्या इनका size है और साथी अगर मैं ये कहूं कि ये जो फ्रेम के अंदर fit किया गया है तो इसमें कितने challenges आए process को लेके और यहां तक आने के अंदर every step was a challenge और हर step एक learning रहा हमको experience भी है from our four fathers we have this experience लेकिन हर project एक challenging रहता है और सांसत भवन नया parliament होने के वज़े से वो pressure हमारे उपर जादा था डबल था हमने इसका जो cutting process किया water jet machines के उपर पूरा marble को cut किया CNC machines के उपर पूरा brass process कराया sorting selection की team थी जो तकरीबन एक मेना देड मेना उदेपूर में factory पे station थी वही पे lot selection होता था उसी दर्मियान CPWD, HCP, TATA की team continuous visit करती थी for inspection के अपनी तरफ से side पे आने से पहले यह 100% safe हो जाए material उस तरीके से material हमने side पे deliver किया तकरीबन हमको 4 मेने लगे mine से block निकाल के यहां पे लाके complete करने में हमको तकरीबन 4 मेने लगे जिसके अंदर 50 आदमी उदेपूर में काम कर रहे थे continuous जो marble cutting water jet के उपर CNC machines पे काम करना उसके साथ में 15 आदमी हमारे मुंबई में काम कर रहे थे जो brass पूरा process कर रहे थे क्योंकि हर brass का जो देखेंगे आप यह जो डिगली देख रहे हो यह हर एक piece है एक single single piece है और हर एक piece का detailing है वो हर बहुत complicated है उसको बिठाना उसको करना इसके लिए हमने क्या किया पहले floor लगाया पूरा floor लगा के start किया floor लगाने के बाद हमने brass insert चालू किया क्योंकि हमारे जितने पत्थर थे सब machine process थे तो जितना भी processing था उसके अंदर कोई variation नहीं आया था और जितना भी है उसको हमने control करके गए ते जो rejection था हमने वहीं पर रख दिया यहां तक आने भी नहीं दिया कि side का constraint नहीं हो तो हमने उसको control करके यहां पर लेकिया है तो हम कि अ आदली अद्रिक जी नए समसद भवन का ये प्रथम और एतिहास एक सत्र हैं। मैं सभी मान्य साउसदों को और सभी देश वासियों को बहुत-बहुत सुपामनाई देता हूं। आदेन देख जी, आज प्रथम दिवस के प्रथम सत्र में, नए सदन में, आपने मुझे बात रखने के लिए अउसर दिया हैं। इसलिए मैं आपका बहुत-बहुत आभारव्यक्त करता हूं। इस नए साउसद भवन में, मैं आप सभी मान्य साउसदों का भी रजाई से स्वागत करता हूं। ये अउसर कई माइनों में अभुपूर्वा है। आजहादी के अमरित काल का ये उशा काल है। और भारत अनेक सिद्धियों के साथ नए संकल्प लेकर के नए भवन में अपना भविश्य तै करने के लिए आगे बढ़ रहा हूं। विज्ञान जगत में चंद्रयान तीन की गगन चुम्बी सफलता हर देश वाची को गर्व से फर देती। भारत के अद्रक्स्ता में जी ट्वेंटी का असाधारन आयो जगत। विश्व में इच्छित प्रभाव इस अर्थ में ये अद्वित्य उपलब्दियां हासिल करने वाला एक अउसर भारत के लिए बना। इसी आलोग में आज आधुनिक भारत और हमारे प्राचीन लोकतंत्र का पतीक नए संसत ध्वन का शुभारम हुआ है। सुखत संयोग है कि ये गनेश चतुर्धी का शुभ दिन है। गनेश जी शुभता और सिद्धी के देवता है। गनेश जी विवेक और ज्ञान के भी देवता है। इस प्रावन दिवस पर हमारा ये शुभारम संकल्प से सिद्धी की और एक नए विश्वास के थाथ यात्रा को आरंब करने का है। आज हादी के अमरित काल में हम जब नए संकल्पों को लेकर के चल रहे तब अब जब गनेश चतुर्धी का परवा आज है तब लोकमान्य तिलक की याद आना बहुत स्वाभावी था। आज हादी के अंदोलद में लोकमान्य तिलक जी ने गनेश उत्षव को एक सारवजेनिक गनेश उत्षव के रूप में प्रस्थाबित करके पूरे राष्ट में सुराज्य की अहलेक जगाने का माध्यम बनाया था। लोकमान्य तिलक जी ने गनेश पर्व से सुराज्य की संकल्पना को शक्ति दी उसी प्रकार चे। आज ये गनेश चतुर्थी का पर्व लोकमान्य तिलक जी ने स्वतंत्र भारत सुराज्य की बाद कही थी। आज हम समुरुद्ध भारत गणेश चतुर्दी के पावन दिवसपर उसकी प्रेणा के साथ आगे बढ़ रहे हैं सभी देशवासियों को इस अवसर पर फिर एक बार मैं बहुत बहुत बधाई देता हूँ आदेने अद्द्ध जी आज सम्वत्षरी का भी परव है यह अपने आप में एक अधुभूत परंपरा है इस दिन को एक प्रकार थे छमा वानि का भी परव कहते है आज मिच्छामी दुकडम कहने का दीन है यह परवा मन से कर्म से वचन से अगर जाने अंजाने किसी को भी दुक पहुँचाया है तो उसकी शमायाचना का अउसर है मेरी तरब से भी पूरी मिनम्रता के साथ पूरे रदय से आप सभी को सभी सांसत सदस्यों को और सभी देश वास्यों को मिच्छामी दुकडम आज जब हम एक नई शुरुवात कर रहे हैं तब हमें अतीत की हर कड़वाहट को भूला कर आगे बढ़ना है इस स्पिरिट के साथ जब हम यहां से हमारे आत्रण से हमारे वानी से हमारे संकल्पों से जो भी करेंगे देश के लिए राष्ट के एक-एक नागरी के लिए वो प्रेणा का कारण बनना चाहिए और हम सब को इस दाईत्व को निभाने के लिए बर्षक प्रयास भी करना चाहिए आदिने अद्द्दक जी यह भवन नया है यहां सब कुछ नया है सारी व्यवस्थाएं नहीं यहां तक आपके सब साथियों को भी आपने एक नए रंगरूप के साथ प्रस्तूत किया है सब कुछ नया है लेकिन यहां पर कल और आज को जोडती हुई एक बहुत बड़ी विरासत का प्रतीक भी मोजिद है वो नया नहीं है वो पुराना है और वो आज़ादी की पहली किरण का स्वयम साक्षी रहा है जो आज अभी हमारे बीच उपस्तित है वो हमारे समृत्य इतियास को जोडता है और जब आज हम नए सदन में प्रवेश कर रहे हैं संसदिय लोकतंत्र का जब यह नया ग्रवेश हो रहा है तो यहाँ पर आज़ादी की पहली किरण का साक्षी जो आने वाली पीडियों के भी प्रेणा देने वाला है वैसा पवित्र सैंगौल और यह वो सैंगौल है जिसको भारत के प्रधाम प्रधान मंत्री पंडित नहरू का स्पर्श हुआ था यह पंडित नहरू के हाथों में पूजा विज़ी करकर के आज़ादी के परवका प्रारम्भ हुआ था और इसलिए एक बहुत महत्वप्र अतीज को उसके साथ एसेंगौल हमें जोडता है तमिल नाडू की महान परंपरा का वो प्रतीख तो है ही देश को जोडने का भी देश की एकता का भी वो प्रतीख है और हम सभी मान्य सामसदों को हमेशा जो पवित्र सेंगोज पंडित नहरू के हाथ में शोभा देता था वो आज हम सब की प्रेणा का कारण बन रहा है इससे बड़ा गर्व क्या हो पर था अधर्णिय अधर्ग जी नए समसद भवन की भविता आधुनिक भारत के महिमा को भी मंडित करती है हमारे स्रमीक हमारे इंजीनियर्स हमारे कामगारों उनका पसीना इसमें लगा है और कोरोना काल में भी उन्हों ने जिस लगन से इस काम को किया है क्योंकि मुझे कारिय जब चल रहा था तब उन समीकों के बीच आने का बार-बार मोका मिलता था और खास करके मैं उनके स्वास्त को ले करके उनसे मिलने आता था लेकिन ऐसे समय भी उन्होंने इस बहुत बड़े सपने को पूरा किया आज मैं चाहूंगा घ्रम सब हमारे उस्तमिकों का हमारे हून कामगारों का हमारे इंजिनियर्स का रदैसे धन्यवाद करें रदैसे ज़द उनके द्वाराय निर्मित भावी पीडियों को पेना देने वाला है और तीस हजार से ज़्यादा स्रमी बंधों ने परिश्म किया है पसिना बाहा है इस भव्य वबस्ता को खड़ी करने के लिए और कई पीडियों के लिए ये बहुत बड़ा योगना मैंने अध्यक जी मैं उन स्रम्योगियों का नमन तो करता ही लेकिन एक नई परंपरा का प्रारंब हो रहा है इसका मुझे अत्त आनन्द है इस सदन में एक डिजिटल बूक रखी गई है जिस डिजिटल बूक में उन सभी स्रम्योगों के पूरा परिचे इसमें रखा गया है ताके आने वाली पीरियों का पता चलेगा कि हिंदुस्तान के किस कौने थे कौन समीटे आकर के इस भवी इमारत को याने उनके पसीने को भी अमरत्वदेरे का प्रयास इस सदन में हो रहा है ये एक नई शुरुवात है शुभ शुरुवात है और हम सब के लिए गर्व की शुरुवात है मैं इस अवसर पर 140 करोड देश वाचों की तरफ से मैं इस अवसर पर लोग तंत्र की महन प्रंप्रा की तरफ से हमारे इन समिकों का अबिदन करता है आदे नियत्यक जी हमारी यह कहाज आता है यद भावो तत भवती और इसलिए हमारा भाव जैसा होता है वैसे ही कुछ गटित होता है यद भावो तत भवती और इसलिए हम जैसी भावना कर करते हैं और हम जैसी भावना करके कि प्रवेश किया है पुझे बिस्वाद है भावना भीतर जो होगी हम भी वैसे ही खुद भी बनते जाएंगे और वो भहुत बड़ी स्वाबा भी भवन बड़ला है जंगा भाव भी बदलना चाहिए भाव ना भी बदलने चाहिए संसत राश्थ सेवा का सरवोच्च स्थान है यह संसत दलहित के लिए नहीं है हमारा समिधान निर्मादाओं ने इतनी पवित्र संसता का निर्माद दलहित के लिए नहीं सिर्फ और सिर्फ देश हित के लिए किया नए भवन में हम सभी अपने बानी से विचार से आचार से समिधान के जो स्पिरिट उन मादन लोग लेकर के लिए नए संकल्पों के अनुसार नभी भाव को लेकर के नभी भावना को लेकर भाशा करता हूँ अद्धिक आप कल भी कह रहे थे आज मी कह रहे थे कभी स्पस्ट कह रहे थे कभी थोड़ा लपेट कर भी कह रहे थे हम सांसदों के वहवार के समझ दे मैं मेरी तरफ से आपको आश्वसन देता हूँ कि हमारा पूरा प्रयास रहेगा और मैं चाहूंगा कि सदन के नेता के नाते हम सभी सांसद आपकी आश्वा अपेक्षा में खरे उतरे हम अनुशासन का पालन करे देश हमें देखता है आप जैसा दिशा निर्देश करे लेकिन मानिया देख जी अभी चुनाव तो दूर है और जितना समय हमारे पास बचा है इस पार्लेमेंट के मैं पक्का मानता हूँ कि यहां जो ब्यहवार होगा यह निर्धारित करेगा कि कौन यहां बैठने के लिए ब्यहवार करता हूँ और कौन वहां बैठने के लिए ब्यहवार करता है जो बहाँ ही बैठे रहना चाहता है उसका वहवार क्या होगा और जहां जो यहां आकर के प्विश में बैठना चाहता है उसका वहवार क्या होगा इसका फर्क बिल्कुल आने वाले महिनों में देश देखेगा और उनके बरताओं से पता चलेगा ये मुझे पुरा विश्वा से आधर नियत देख जी हमारी यहां बीदों में कहा गया है सम्मिच्चह सब्रता भुत्वा बाचम बदत भद्रया अर्था हम सब एकमत होकर एक समान संकल पलेकर कल्यान करी सार्थक समवात करें यहां हमारे विचार अलग हो सकते हैं भी मर्शालग हो सकते हैं लेकिन हमारे संकल पर एक जूठी होते हैं एक जूठी रहते हैं और इसलिए हमें उसकी एक जूठता के लिए भी हरपूर प्यास करता रहना चाहिए आदेने अद्रिक जी हमारी संसत ने राष्ट के तमाम बड़े अवसरों पर ही इसी भावना से काम किया है न कोई इधर का है ने उधर का है सब कोई राष्ट के लिए करते रहे मुझा आशा है इस नई सरुवात के साथ इस संवादिय के वातावण में अब इस संसत के पूरे डिबेट में हम उस भावना को जितनी ज़्यादा मजबूत करेंगे हमारी आने वाले पीडियों को अवश्य हम प्रेणा देंगे संसत ये पनंपराओं की जो लक्षमन रेखा है उन लक्षमन रेखा का पालन हम सब को करना चाहिए और वो स्पिकर महोदई के अपिक्षा को हमें जुरूर पुरा करने की कोशिश कर दीशी आधनिया अध्यक जी लोक तंत्र में राजनीती नीती और शक्ति का इस्तिमाल यह समाज में प्रभावी बड़लाव का एक बहुत बड़ा माध्यम होता है और इसलिए स्पेस हो या स्पोर्ट्स हो स्टार्टप्स हो या सिल्फ इल्फ ग्रूप हो हर छेत्र में दुनिया भारतिय महलाओं की ताकत देख रही है जी ट्वेंटी की अध्यक्स्ता विमेंड लेट डेवलप्मेंट की चर्चा आध दुनिया इसका स्वागत कर रही है स्विकार कर रही है दुनिया समझ रही है कि सिर्ब महलाओं की विकास की बात इनप नहीं है हमें मान उजाद की विकास यात्रा में उस नए पढ़ाओं को अगर प्राप्ट करना है राष्ट के विकास यात्रा में हमने दई मंजिलों को पाना है तो यावशक है कि विमेन लेट डेवलोपमेंट को हम बल दें और जी ट्विंटी में भारत की इस बात को विश्वने स्विकार किया है महिला स्वसक्ति गण की हमारी हर योजनाने महिला नेत्रुत्व करने की दिशा में बहुत सार्थक कदम उठाए है आर्थिक समावेश को धान में रखते हुए जंदन योजना शुरू की पचास करोड लाभारतियों में उसे भी अधित्तम महिला बैंक एकाउंट के धारक बनी है यह अपने आप में बहुत बड़ा परिवर्तंज भी है नया विश्वात देता है जब मुद्रा योजना रखे यह देश घर्व कर सकता है उसमें बिना बैंक गरंटी दस लाख रुपिय की लोन देनी की योजना और उसका लाभ पुरे देश में सबसे जादा महिलाओं ने उठाया महिला एंटर्पिनर का एक पूरा बातावन देश में नजर आया पी-म आवास योजना बक्के घर ये भी उसकी रजिस्ट्री जादा तर महिलाओं के नाम हुई महिलाओं का मालिकना हक बना आदेनिय अद्धिक जी हर देश की विकांस यात्राव है ऐसे मैश्टों आते हैं जब वो गर्व से कहता है कि आज के दिन हम सब ने रया इतिहास रचा है ऐसे कुल पल जीवन में प्राप्त होते हैं और आदेनिय द्धिक जी नए सदन के प्रथम सत्र के प्रथम भाषण में मैं बड़े विश्वास और गर्व से कह रहा हूँ कि आज की ये पल आज का ये दिवस सम्भत सरी हो गणिश चतिर्थी हो उससे भी आशिदवाद प्राप्त करते हुए इतिहास में नाम दर्दन करने वाला सभाय है हम सब के लिए पल गर्व की पल है अनेक वर्षों से महिला आरक्षन के समय में बहुत चर्चाय हुई है बहुत बाद विवाद हुए है महिला आरक्षन को लेकर संसद में पहले भी कुछ प्रयास हुए है 1996 में इससे जुड़ा बिल पहली बार पेश हुआ था अतल जी के कारकाल में कई बार महिला आरक्षन का बिल पेश किया गया कई बार लेकिन उसे पार कराने के लिए आंकड़े नहीं जुटा पाए और उसके कारण वो सपना अधुरा रह गया महिलाओं को अधिकार देने का महिलाओं के शक्ति का उप्योग करने का वो काम शायद इस्वर ने ऐसे कई पवित्र काम के लिए मुझे चूना है एक बार फीर हमारी सरकार ने इस दिशा में कदम बढ़ाया है कली केबिनेट में महिला आरक्षन वाला जो विधेख है उसको बंजूरी दी गई है आज 19 सितंबर की ये तारीक इसी लिए इतिहास में अमरत्व को प्राप्त करने जा रहे हैं आज जब महिलाएं हर सेक्टर में तेजी से आगे बढ़ रही है नेत्रुत्व कर रही है तो बहुत आवशक है कि नीती निर्धारण में पालिशी मेकिंग में हमारी माताएं बहने हमारी नारी शक्ती अधिक तम योगदान दें ज्यादा से ज्यादा योगदान योगदान ही रही वे महत्वपुन भूमी का निभाएं थे आज इस आइतिहासिक मोके पर नए संसद भवन में सदन की सदन की पहली कारेवाई की रुप उस्तारेवाई के अवसर पर देश के इस नए बदलाव का आवान किया है और देश की नारी शक्ती के लिए सभी साउसद मिलकर के नए प्रवेद्वार खोल दें इसका आरंब हम इस महत्वपुन नेड़े से करने जा रहे हैं विमेन लेट डेवलोप्मेंट के अपने संकल्प को आगे बढ़ाते हुए हमारी सरकार आज एक प्रमूख सम्विधान संसोधन विदेग प्रस्तुत कर रही है इस विधेत का लक्ष लोकसभा और विधान सभाओं में महिलाओं की भागी दारी का विस्तार कर देगा है नारी शक्ती बंदन अधिरियम नारी शक्ती बंदन अधिरियम इसके माद्दम से हमारा लोकतंत्र और मजबुत होगा मैं देश की माताओं बहनों बेटियों को नारी शक्ती बंदन अधिरियम के लिए बहुत बहुत बढ़ाई दूँगा मैं सभी माताओं बहनों बेटियों को आस्वस्त करता हूँ कि हम इस बीर को कानून बनाने के लिए संकल्प बद्ध है मैं सदन में सभी साथियों से आग्र पुर्वक निवेदन करता हूँ आग्र भी करता हूँ और जब एक पावन शुरुवात हो रही है पावक विचार हमारे सामने आया है तो सर्वसम्मती से जब ये बील कानून बनेगा तो इसकी ताकत अनेक गुना बढ़ जाएगी और इसलिए मैं सभी मान्य सामसदों से दोनों सदन के सभी मान्य सामसदों से इसे सर्वसम्मती से पारिद करने के लिए प्रार्थना करते हुए आपका आभाय वेक्त करता हूँ इस नए सदन के प्रथम सत्र में मुझे आपने मेरी भावनाओं को व्यक्त करने का अउसर दिया बहुत बहुत धन्यवाद। द्राफ्ट of a legislative proposal, put in the proper form, which when passed by both the Houses of Parliament, and ascended to by the President, becomes an Act. BUSINESS OF THE HOUSE The relative order of all the items of business in the House of a legislature to be taken up on a particular day. Government business for a whole week is announced in advance in the House by the Minister for Parliamentary Affairs. CALLING ATTENTION A procedure whereby a member calls the attention of a Minister to a matter of urgent public importance. The Minister makes a brief statement thereon and thereafter the members seek clarifications. LEGISLATIVE BUSINESS Introduction, consideration, and passing of a Bill piloted by a Minister or a private member in the House. आज़नियों शर्वापती जी अनुब्धार्शा पिस्फपारां अंब्लिय का है. उच्फपार इस और एविए थी, हम जब के लिए आजकाई दिवस, है यादगार भी हैं. आईतिहासिक भी है इससे पहले मुझे लोकसभा में भी अपनी भावना को व्यक्त करने का अउसर मिला था अब राज्य सभा में भी आज आपने मुझे अउसर दिया है मैं आपका आभारी हूँ अज़र्य सभाबते जी हमारे समिधान में राज्य सभागी परिकल्पना उच्च सदन के रुप में की गई है समिधान निर्माताओं का ये आशे रहा है कि ये सदन राजनीती के आपा धापी से उपर उठ करके गंभीर बौधिक विचार मुमर्ष का केंद्र बने और देश को दिशा देने का सामर्थ है यहीं से निकले ये स्वाभाविक देश की अपरिक्षा भी रहे और लोक तंत्र की सम्रुद्धी में ये योगदान ही उस सम्रुद्धी को मैं अधिक मुल्य वृद्धी कर सकता है अधरी स्वाभती जी इस सदन में अनेक महापुरुष रहे हैं मैं सबका उलेक तो न कर पाऊं लेकिन लालमादू सास्त्री जी हो गोविन वल्लब पंत साथ हो लालकृष्ण अजवानी जी हो पढ़नो मुकर जी साथ हो अरुण जेटली जी हो ऐसे अंगिनित विद्वान स्रेष्टी जन और सार्वजनिक जीवन में वरशों तक तपस्या के हुए लोग इस सदन को सुषभित किया है देश का मारदर्शन किया है ऐसे कितने ही सदस्य जिनों ने एक प्रकार से व्यक्ति स्वयम में एक संस्ता के रहे एक इंडिपेंडेंट ठिंटेंग के रुप में अपना सामर्थ देश को उसका लाब देने वाले लोग भी हमें रहे संसदी इतिहास के शरुवते दिनों में डॉक्टर सर्वपली राधाकिष्ण जी ने राजसभा के महत्वपर नहीं था कि पार्लामेंट इस नॉट अउन्डी ए लेजिस्लेटिव बट ए डेलिबरेटिव बड़ी राधसभा से देश के जनता के अनेक उची अपेक्षाए है सर्वोत्तम अपेक्षाए है और इसलिए मान्य सदस्यों के बीश गंबीर विशों की चर्चा और उसे सुनना ये भी एक बहुत बहुत सुखद आउसर होता है नया संसद भवन एक सिर्फ नई बिल्डिंग नहीं है लेकिन एक नई शुरुआत का प्रतीग भी है हम व्यक्ति के जिवन में भी देखते हैं जब किसी भी नई चीज के साथ हमारा जुड़ाव आता है तो मन पहला करता है कि अब एक नए बातावन का मैं अप्टिमम यूटिलाजिशन करूँगा उसका सरभादिक सकारात्मग बातावन में मैं काम करूँगा एक साथ स्वभाव होता है और अम्रत काल की शुरूआत में ही इस भवन का निर्माण होना और इस भवन में हम सब का प्रवेश होना यह अपने आप में हमारे देश के 140 करोड नागरीकों की जो आशा आकांख्षा है उसमें एक नई उर्जा भरना वाला बनेगा नई आशा और नया विश्वास पड़ा करना वाला बनेगा आदर ये सभापती जी हमें समय सीमा में लक्षों को हासिल करना है क्योंकि देश जैसा मैंने पहले भी कहा था ज़्यादा प्रतिक्षा नहीं कर सकता है एक कालखन था जब सामान ने मन को लगता था ठीक है हमारे माबाप भी ऐसे गुजारा कि हम भी कर लेंगे हमारे नसीब में ये था हम जी लेंगे आज समाज जीवन की और खास करके नई पीड़ी की सोच बुन नहीं है और इसलिए हमें भी नई सोच के साथ नई संग्षाइवी के साथ सामान ये मानवी की आशा कांख्षाओं की पूर्ति के लिए हमारे कारका व्याप्पी बढ़ाना पड़ेगा हमारी सीमा सोचने की जो सिमाएं हैं उससे भी हमें आगे बढ़ना पड़ेगा और हमारी क्षमता जितने बढ़ेगी उतना ही देश की क्षमता बढ़ाने में हमारा योगदान भी बढ़ेगा अधरनिय सभाब अधाजी मैं मानता हूं कि इस नए भवन में ये उच्च सदन में हम अपने आचरन से अपने वहवार से संसदिय सुचिता के प्रतिक के रुप में है देश की विधान सभावों को देश की स्थानी स्वराज के संस्था हो को वहां की सारी व्यवस्ता हो को प्रेणा दे सकते हैं और मैं समझता हूं कि इस स्थान ऐसा है कि जिसमें ये स्थामर्त सरस्थे अधीक है और इसका लाब देश को मिलना चाहिए देश के जनप्रतिरी दियों को मिलना चाहिए चाहिए वो ग्राम पधान के रुप में चुना गया हो चाहिए वो संसद में आया हो और ये परंपरा यहां से हम कैसे आगे बढ़ाएं आदर ने सरभवती जी पिछले नव वरसे आप सब के साथ से सहयोग से देश की सेवा करने का हमें मुका मिला कई बड़े नेर्णे करने के अउसर आए और बड़े महत्वपुन नेर्णों पर फैसले भी हुए और कई तो फैसले ऐसे थे जो दसकों से लटके होए थे उन फैसलों को भी और ऐसी नेर्णे ऐसी बाते थी जिसको बहुत कठीन माना जाता था मुश्किल माना जाता था और राजनितिक दुर्ष्टी से तो उसको स्पर्ष करना भी बहुत ही गलत माना जाता था लेकिन सबके बावजुद भी हमने उस दिशा में कुछ हिम्मत दिखा लेकिन हमें एक विश्वास था कि राज सभाद दलगत सोच से उपर उठकर के देश फित में जरूर अपने फैसले लेगी और मैं आज बड़े संतोष के साथ कह सकता हूँ कि उदार सोच के परणा हमारे पास संख्याबल कम होने के बावजुद भी आप सभी मानलिय सांसदों की मैच्चुरिटी के कारण, समझ के कारण, राष्ट हीत के प्रति अपनी जिम्मेवारी के कारण आप सब के सहयोग से हम कई ऐसे कठी निर्णे भी कर पाएं और राज संख्याबल को उपर उखाने का खांँ सदस्या संख्यागे बल पर नहीं, समझदारी के सामर्थ पर आगे बढ़ा, इससे बड़ा संतोष क्या हो सकता है और इसलिए मैं सदन के सभी मानलिय सांसदों का जो आज बैह हैं, जो इसके पहले थे, उन सब का धनिवाद करता हूँ अधरिये सभावते जी, लोक तंत्र में कौन साथन में आएगा, कौन नहीं आएगा, कौन कप आएगा, ये क्रम चलता रहता है, वो बहुत स्वाभावी भी है, और वो लोक तंत्र की स्वाभावी को उसकी प्रकुरूंति और प्रभूति भी है, लेकिन जब भी विशय देश के लिए सामने आए, हम सब ने मिल करके, राजनीती से उपर उट करके, देश के हीतों को सर्वों पर ही रखते हुए, कारे करने का प्रयास किया है, आदरिनिय सभापती जी, राज सभा एक प्रकार से राज्यों का भी प्रतिनीदीत्व करती है, एक प्रकार से कोपरेटिव फेडरिलिजम, और अब हम जब कॉम्पेटिटिव कोपरेटिव फेडरिलिजम का बल दे रहें, तब हम देख रहें कि अत्यन्त सरयोग के साथ अनेक ऐसे मसले रहे हैं, देश आगे बड़ा है, कोविड का संकट बहुत बड़ा था, दुनिया ने भी परिशानी जेली है, हम लोगों ने भी जेली है, लेकिन हमारे फेडरिलिजम की ताकत थी, कि केंद्रो और राज्यों ने मिल करके, जिससे जो बन पड़ता है, बन करकर के, देश की बहुत बड़े संकर से मुक्ति दलाने का प्रयास किया, और यही हमारे cooperative federalism की ताकत को बल देता है हमारे federal structure को कि एक ताकत उसने अनेक संकटों का सामना किया है और हमने चुर्फ संकटों के समय नहीं उत्सव के समय दुनिया के सामने भारत की उस ताकत को पेश किया है जिससे दुनिया प्रभावित हुई है भारत की वीवीतिता भारत के इतने राज़ितिक दल भारत में इतने media houses भारत के इतना रहन सहन बोलिया यह सारी चीजे जी 20 समीट में राज्यों में जो समीट हुई को कि दिलनी मत बहुत देर से आये लेकि उसके पहले देश के 60 शहरों में 220 से जादा समीट होना और हर राज्य ने बड़ चटकर के बड़े उत्सा के साथ विश्व को प्रभावित करें इस प्रकार से भहमान नवाजी भी की और जो डेलिबर्शन से उसने तो दुनिया को दिशाद देने का सामर्त दिखाया और ये हमारे फेडरलिज्म की ताकत है और उसी फेडरलिज्म के कारण और उसी कोफरेटिब फेडरलिज्म के कारण आज हम यहां प्रगति कर रहे हैं आदेने सभापती जी इस नए सदन में भी नई हमारी पार्लामेंट बिल्लिंग में भी उस फैडरलियम का एक आउस जरूर नजराता है क्योंकि जब बनता था तब राज्यों से प्रार्शना की गई थी कि कई बात ऐसी है जिसमें हमें राज्यों के कोई याद यहाँ कि यह भारत के सभी राज्यों का प्रतिनीजित्व है और यहाँ कई प्रकार के ऐसे कलाकृतियां कई चीत्र पूरे हमारी दिवारों की शोभा बढ़ा रहे हैं वो राज्यों ने पसंद करके अपने यहाँ राज्य की स्रेश्ट चीट बेजी है और एक प्रकार चाहां के वातावरम में भी राज्य भी हैं राज्यों का की विवित्यता भी हैं और फैडरलेजम की सुगंद भी हैं अधर सभापती जी टेक्नलोजी ने जीवन को भावत तेजी से प्रभावित किया है पहले जो टेक्नलोजी में बढ़लावा आतने में 50-50 साल लग जाते थे वो आजकल कुछ हपतों में आ जाते हैं आधुनिक्ता अनिवारियता बढ़े गई हैं और आधुनिक्ता को मैच करने के लिए हमने अ प्रणतर डाइनेमिक रूप से आगे बढ़ाना ही पड़ेगा तब जाकर के उस आधुनिक्ता के साथ हम कदम से कदम मिलाकर कर आगे बढ़ सकते हैं आधरिणी सभापती जी पूराने भवन में हमने जिसको अभी आपने समिधान सदन की रूप में कहा हमने वहां कभी आजहादी का अमरुत महुत्सा वबड़े आनबान शान के साथ मनाया पच्चतर साल का हमारी यात्रा की दरभ हमने देखा भी और नई दिशा नया संकल्प करने का प्रयास भी शुरू किया है लेकि मुझे पुरा भी स्वास है कि नए संसद्धान में आजहादी की जब हम सताब्दी मनाएंगे वो श्वान सताब्दी विक्षिद भारत की होगी देवलप इंडिया की होगी ती मुझे पुरा भी स्वास है पुराने भावन में हम पांच भी अर्थववस्ता तक पहुँचे थे मुझे विश्वास है कि नए संसद्धान में हम दुनिया की तौप थ्री एकोनोमी में स्थान प्राग भावन में पुराने संसद्धान में गरीब कल्यान के अनेक इनिशेटिव हुए अनेक काम हुए नए संसद्धान में हम अब सत प्रतिशत सेचुरेशन जिसका हक दोसको पुरा मिले आदर्णिय सभापती जी इस नए सदन की दिवारों के साथ साथ हमें भी अब टेक्नोलोजी के साथ अपने आपको एड़्जेस्ट करना पड़ेगा क्योंकि सारी चीजें हमारे सामने आइपेड प्रतिए मैं तो प्रार्थना करूंगा कि बहुत से मान्य सद्धिशों को अगर कल कुछ समय निकाल करके कि अगर परिचित करा दिया जाए टेक्नोलोजी से तो उनकी सुविधा रहेगी वह बैठेंगे अपने इस प्रफिन पी जेखेंगे और टेक्नलोरगी वाले अगर तो हो सकता है कि उनको कठीना इना आए कि आज मैं भी लोकसभा में था तो कई साथियों को इन चीजों को अपरेट करने में दिक्कत हो रही थी तो ये हम सब का दाइज तो है कि हम उसमें सब की मदद करें तो कल कु हमने इस सदन से भी उस चीजों से आदतन हमारा हिस्सा बनाना ही होगा शुरू में थोड़ा दिन लगता है लेकिन अब तो बहुत सी चीज़े उजर फ्रेंडली होती है बड़े आराम से इन चीजों का अड़ब किया जा सकता है हम इसको करें मेक इन इंडिया एक प्रकार से ग्लोबली गेम चेंजर के रुप में हमने इसका भरपूर फाइदा उठाना और मैंने कहां वैसे नई सोच नया उत्सा नया उमंग नई उर्जा के साथ हम आगे बढ़कर के कर सकते हैं अधर्णी सभापती जी आज नया संसदों देश के लिए एक महतोपुन अइत्यासिक फैसले का साक्षिव बन रहा है अभी पार्लेम लोग सभा में एक बील प्रसुत किया गया है और पर चर्चा होने के बाद यहां भी आएगा नारी शक्ति के ससर्थिकरण की दिशा में जो पिछले आने पर सोजे महतोपुन कदम उठाए गए है उसमें एक अत्यंत महतोपुन कदम आज हम सब मिलकर के उठाने जा रहे हैं सरकार का प्रयास रहा इज अफ लिविंग का क्वालिटी ओफ लाइब का और जो इज अफ लिविंग क्वालिटी ओफ लाइब की बात करते हैं तो उसकी पहली हगदार हमारी बेहने होती है हमारी नारी होती है तो कि उसी को सब की जे ज्वेलनी बुशन और इसलिए हमारी प्रयास रहा है और राष्ट निर्मान के इनकी भूमी का भड़े ये भी हमारी उतनी ही जिम्मवारी है अनेक नए नए सेक्टर्स हैं जिसमें महिलाओं के शक्ति महिलाओं के भागिदारी निरंतर सुनिशित की जा रही है माइनी में बहने काम कर सके निर्णह हमारे ही सांसोदों की मदद से हुआ हमने सैनी स्कूलों को बेटियों के लिए दरवाजे खोल दिए बेटियों में जो सामर्थ है उस सामर्थ को अब आउसर मिलना चाहिए उनके लिमन में इपस और बड़्स का युक खतम हो चुका है हम जितना सामर्थ हम जितनी सुविदा देंगी उतनी सामर्थ हमारी मात्रों शक्ति हमारी बेटियां हमारी बहने दिखाए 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 बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का भियान तो कोई सरकारी कारकम नहीं है समाज ने इससे अपना बनाया है और बेटियों का मान सम्मान के दिशा में समाज में एक ध्राओ पैदा हुआ है मुद्रा योजरा हो जन्धन योजरा हो महिलाओं ने बढ़ चटकर के इसका लाप उठाया है फाइनेंसल इंक्लूजन के इंदर आज भारत भी महिलाओं का सक्रिय योगदा नजरा रहा है यह अपने आप में मैं समझता हूँ उनके पारिवार के जीवन में भी उनके सामर्थ को प्रकट करता है जो सामर्थ अब राष्ट जीवन में भी प्रकट होने का वक्त आ चुका है हमारी कोशिश रही है कि हमारे माताओं बहनों के स्वात को ध्यान में रखते हुए उजवला योजना हमें मालूम है गैस सिलिंडर के लिए पहले एमपी के घर के चकर काटने पड़ते थे गई परिवारों तक उसको पहुँचा नहीं जानता हूँ बहुत बड़ा आर्थिक बोज है लेकिन महिलाओं के जीवन को ध्यान में रखते हुए उस काम को किया महिलाओं के सम्मान के लिए ट्रिपल तलाब लंबे अर्शे से राजनेती का नारी सरक्षा के लिए कड़े कानुम बनाने का काम भी हम सब कर पाए हैं Women-led Development G20 की सबसे बड़ी चर्चा का विशय रहा और दुनिया के कई देश हैं जिन के लिए Women-led Development विशय थोड़ा सा नया सा अनुभ होता था और जब उनकी चर्चा में सूर आते थे कुछ अलग सी सूर सुनने को मिलते थे लेकिन G20 के डेकलेरशन में सबने मिलकर के Women-led Development के विशय को अब भारत से दुनिया के तरफ पहुचा है यह हम सब के लिए गर्व है आदरी सभावाती ची इसी बैक्ग्राउंड में लंबे अर्शे से विदान सभा और लोग सभा में सिधे चुनाओं में बहनों की भागिदारी सुनिशित करने का विशय है और यह बहुत समय से आरक्षन की चर्चा चली थी हर किसे ने कुछ दो कुछ प्रयास किया लेकिन और यह 1996 से इसकी शुरुवात होगी है और हटल जी के समय तो कई बार बिल लाए दे लेकिन नंबर कम पड़ते थे कुछ उग्रे विरोध का भी वाताओं रहता था एक महत्म कुछ काम करने में काफ़ी असुविता होता थी लेकिन जब नए सदन में आये हैं नए होने का एक अंट्राव उमंग भी होता है तो मुझे विश्वास है कि यह जो लंबे अर्शे से चर्चा में राह विशा है अब इसको हमने कानून बना करके हमारे देश की विकास यात्रा में कि नारी शक्ति की भगीदारी सुनिश्चित करने का थी आज इसलिए नारी शक्ति बंदन अधिनियम नारी शक्ति बंदन अधिनियम संविधान संसोदन के रूप में लाने का तरकार का विचार है जिसको आज लोगसभा में रखा गया है कल लोगसभा में इसकी चर्चा होगी और इसके बाद राजसभा में भी आएगा मैं आज आप सबसे प्राथना करता हूँ कि एक ऐसा विशा है जिसको अगर हम सर्वसंबते से आगे बढ़ाएंगे तो साच अर्थ में वो शक्ति अनेक गुना बढ़ जाएगी और जब भी हम सब के सामने आये तब मैं राजसभागे सभी मेरे मानलिये साउसद साथियों साज आज आगरह करने आया हूँ कि हम सर्वसंबती से जब भी उसकी निर्णे करने का आउसर आएं आने वाले एक दो दिन में आप सब के सहीयोग के अपेक्षा साथ मैं मेरी वानी को ग्राम देता हूँ बहुत बहुत धन्वा सबमान के सबस्टा स स में हुत 수ैं कि अप infinite प्राम कैस्ट अपन्य दिल्स तरो कि भीयो किachen हanor पक्रेंडें ग्र CHAN नहीं प्रेंडें कि छिई मैं के इन्म a वे अजिए . मैं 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 आप एंजिए, को जो कि मैं आप स対सक्राफ प्र ढखनों बाभान प्राइब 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 बाहरत प्राइब बाहरत लीडर अपोजिशन राजे सभा, ओनरेबल डेपुटी चेर्मन राजे सभा and ओनरेबल मेंबर्स अपर्लेमेंट गनेश चतुर्ती की सभी को हार्दिक शुब काम नाए मानने परधान मंत्री जी नी अचानक होमवर्क दे दिया और परधान मंत्री जी के बाद बोलना अपने आप में बहुत बड़ी चुनोती है On this momentous occasion as we stand on the threshold of adding a new chapter to the annals of our parliamentary democracy I congratulate you all on our phenomenal rise we all are indeed privileged to be witnessing this history in the making as we bid adieu to this magnificent parliament building which houses both the chambers of our parliament and this imposing central hall and move to the new one traversing over seven decades journey from Svidan Sabha to the present day in Amritkal these hallowed precincts have witnessed many a milestone Honourable members from twist with destiny at midnight of 15th August 1947 to unfolding of innovative impactful forward-looking GST regime at midnight of June 30, 2047 and now this significant day In this very central hall the members of the Constitutional Assembly embarked upon the journey to accomplish the daunting task of drafting the Constitution of India deliberations in the Constituent Assembly in this theatre exemplified decorum and healthy debate contentious issues were negotiated in a spirit of consensus with scholarly debate and splitted deliberations Honourable members we all need to emulate the exemplary conduct of our founding fathers the new building of Parliament a testament to the dawn of Atam Nirvabharth is much beyond an architectural marvel it is a reflection of India's rich cultural diversity a symbol of national pride unity and identity impactfully organized G20 resulted in demonstration of India's global power the new building of Parliament Bharat Mandapam and Esho Bhoomi are the most recent infrastructure masterpieces competing with the best in the world these iconic venues are set to play a pivotal role in shaping India's tomorrow Honourable members the world now realizes that our nation is on the rise as never before and this rise is unstoppable Bharat is defining global discourse shaping their outcome and has emerged as significant player among the committee of nations Bharat is dominating as an agenda setter for global peace climate transition and economic development on par with other leading players in this encouraging scenario generating hope and optimism all around I find it a befitting occasion to congratulate Prime Minister Narendra Modi for his sagacious approach people centric vision missionary yield and exemplary execution salute and appreciate contribution of the people in all walks of life and our bureaucracy that is enjoined with execution of policies Honourable members time has come to give up once and for all the premise of justifying transgression of conduct and outrageous disregard of rules in the temples of democracy by making reference to past instances as we march into the new parliament building we must enhance cooperation and consensual approach time for us to bid farewell to confrontational stance and resolve to ever keep national interest uppermost honourable members it is time right time to bury the strategy of weaponizing disturbance and disruption in parliamentary functioning as these are antithetical to democratic values and can never have sanction of our people who are our ultimate masters I would like to quote Dr. B. R. Mbedkar who in his final speech in the constitutional assembly stated I quote if we wish to maintain democracy not merely in form but also in fact what must we do the first thing in my judgment we must do is to hold fast to constitutional methods of achieving our social and economic objectives unquote let us heed his clear and call on this decisive moment as we are witnessing the transformation of Bharat appreciations to Prime Minister and Narendra Modi vision and sagacity for fructifying tryst with modernity we had tryst with destiny in 1947 we are lucky and fortunate by efforts of the Prime Minister that we are having today tryst with modernity for over a billion hearts his role in this monumental task of shaping the destiny of one-sixth of humanity would forever be eached in history honourable members this historic walk to the new building of parliament in Amratkal be the march to Bharat at 2047 as developed a nation let us in togetherness make the new chambers of the parliament and the sanctum sanctorum of our temple of democracy Jai Hind and theары and the and the and the now and the and the and the and the झाल झाल माननी ए उपराश्ट पति जी माननी ए प्रढान मनति जी राजसभा में सदन के नेता संसदी कारे मनति जी प्रति पश्च के नेता लोगसभा में सबसे बड़े दल के नेता सभी मान्य मंत्रिगण, सभी मान्य संसद सदशगण आज संसद भावन के इस एत्यासिक कक्ष में जो हमारी देश की आजादी का शाक्षी रहा जो सविधान निर्मान का शाक्षी रहा जिसमें अनेक परिवर्तन एत्यासिक निर्णे हुए इसी केंद्रिय कक्ष में मान्य राष्ट पती जी का उद्भोधन में हमें मिला विश्च के कई राष्ट अद्रिक्षों ने यहां सम्भोधन करते हुए हमारे लोकतंत के प्रति आस्ता वेक की और आज इस किंद्य कक्ष से हम सब लोग नए संसद्भोन की और प्रवेश कर रहे हैं ये नया संसद्भोन हम सब के लिए नई आकानशाओं, नई अपिक्षाओं और नई उम्मीद, नई उमंग के साथ होगा मेरी ऐसी आशा है आज इस अफसर पर उन सब सेनानियों को भी नमन करता हूँ, जिनोंने हमारे भईश के लिए, हमारे कल के लिए अपना वर्तमान बलिदान कर दिया मैं आज उन महानेताओं को भी नमन करता हूँ, जिनोंने इस केंद्रिक कक्ष में दुनिया का सब से बड़ा सविधान निर्माण में अपना अमुली योगदान दिया जिनोंने देश में आर्थिक सामाजिक परिवर्तन लाने में अपना दायत निभाया आज हम उन सभी माननी सुदश्यों को भी इस्प्रण कर रहे हैं, याद कर रहे हैं, जो हमारे बीच में निर्हे लेकिन जिनोंने अपने सविधानिक दायतों का निर्भन करते विए देश की प्रगति में योगदान दिया मैं आज संसद के उन सभी माननी सांसदों का भी हारदिक अभिनंदन करता हूँ जिनके लंबे संसदिय अन्भो का लाब आज हमें मिल रहा है ये संसद भोवन अनेक एतियासी घटनाओं निन्यों और परिवर्तन कारी कानूनों के निर्भान का साक्षी रहा है हमारी संसद कई घटनाओं का मंच रहे है जिनोंने 75 वर्षों में इस देश को एक ऐसा सरूप दिया है जो दुनिया में एक नई तागत और सामर्त रखता है हमारी संसद देश की करोड़ो जनता की अभिवक्ति भावनाओं का माद्यम रही है जहां हमें लोगतांतिक संसकती के अनरूप चर्चा और समवात से अनेक चुनोतियों का समाधान निकाला है और कई शेश्टम परतिमान इस्तापित की हैं इन 55 वर्ष की संसिदिय लोगतंत की गोरोशाली यात्रा में हमने देश में कई करांतिकारी बदलाओ भी किये आज जनता नए भारत के लिए आकांशी है आज लोगों को हमसे अपेक्षा हैं बढ़ी हैं आकाशा हैं बढ़ी हैं उम्मीद बढ़ी हैं ऐसे में हमारी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है कि हम अपने सवेधानिक दायतों का शुद अंतरकर्ण से निर्वन करें और उनकी अपेक्षाओं आकांशाओं और उम्मीदों को पूरा करें और आकांशी भारत के सपनों को साकार करें मानेवर हम सबका सोभाग्य है कि हम ऐसे कालखंट के जन्पतिदी हैं जिस समय भारत हर शित में तेजी से आगे बढ़ रहा है हमारी लोगतांतिक संस्कति और हमारा सेष्ट नेतत के कारण हम पूरे विश्च को एक परिवार के रूप में लेकर वेश्चिक चुनोतियों को समभाधान के लिए भारत एक सार्थक भूमी का निभारा है आज हम नए भौन में प्रवेश कर रहे हैं नए भौन में प्रवेश करते समय विख्षित बाराज बनाने की हमारी प्रतिवत्ता को हम दोराने का अवसर भी है हमारा संकल्प है कि हम इसी संसिदिय लोकतंद से सामुईक चर्चा समवाध सहमती असमती और कठिन परिश्चम से सारे देश की जनभागिदारी के साथ इन आकानशाओं को पूरा करेंगे विख्ष के सबसे बड़े संसिदिय लोकतंद होने के नाते हमारी जिम्मेदारी और बढ़ जाती है इसलिए ये आवश्चक है कि हमारी संसद हर एक मुद्दे पर चर्चा करें सार तक सकारात्मक दिशा दें कानून बनाते समय सार गर्वित चर्चा हो सकारात्मक के साथ चर्चा हो ताकि हम देश को और अधिक समर्थ बना सकें और इसमें हमारी संसद की उलेकनिय भूमी का होनी चाहिए आजादी के इस अमरतकाल में हम 2047-2047 तक विख्षिद भारत के निर्मान के लक्ष को लेकर चल रहे है विख्षिद भारत बनाने का ये लक्ष हमारी संसद के माध्यम से साकार होगा हम ऐसे संकल्व की प्रतिवद्दा के साथ नए भौन में प्रवेश करेंगे जहां हमारी भागीदारे भी होगी जनता की अपेक्षाएं भी पूरी होगी और नए आकानशी भारत और 2047 में विख्षिद भारत के सपने को भी पूरा प्रकाएंगे आज गनेश चतुर्ति के शुब दिन ऐसे शुब दिन पर अच्छी प्रमप्राएं अच्छी परपाटियां अच्छी प्रताएं अच्छे अनभव हम साथ लिकर जाएं और नए संसत भौन में उनको इस्तापित करें ताकि विश्च के लिए भारत का लोगतंत मारदक्षर बन सके नया भवन हमारे देश की आकांशी जनता के लिए परिणाम दायक हो परिवर्तन कारी हो ताकि हमारे सविधान निर्माताओं ने समानता न्याय और बंदुता का जो संदेश दिया है उसे हम पूरा कर सके हम अपनी संसत को देश की जनता की सिवा में सच्चे भाव से समर्पित करें इसी अप्रिक्षा के साथ मैं पुने इस भवन को उन सब लोगों को जिनका इस लोगतंत को इस्तापित करने में लोगतंत की मर्यादा प्रतिष्टा बढ़ाने में योगदान रहा उन सब को भी नमन करता हूं धन्यवाद अजय करता है ये सिर्फ एक भवन नहीं है 140 करोड भारत वास्यों के आकाउंचाउं और सपनों का प्रतिबिम्ब ये नया संसत्भवन योजना को यथार्त से नीती को निर्मान से इच्छा शक्ति को क्रिया शक्ति से संकल्प को सिद्धी से जोडने वाली एहम कड़ी सावित होगा ये नया संसत्भवन इस विश्वास को नई बुलंदी देने वाला ये विक्सित भारत के निर्मान में हम सभी के लिए नई प्रेणा बनेगा ये संसत्भवन हर भारती के करतब्य भाव को जागरित करेगा यहां होने वाला हर निर्णे आने वाली सद्यों को सजाने संवारने वाला है यहां होने वाला हर निर्णे आने वाली पीडियों को ससक्त करने वाला हो यहां होने वाला हर निड़ाए भारत के उजब्रस बविश्य का आधार बने इस नए संसत धोन की हर ही हर दिवार इसका कान कान गरीग के कल्यान के लिए सब्सक्राइब संसत के इस नए भवन में बनने वाले एक नए कानू भारत को विशित भारत बनाएंगे इस संसत में बनने वाले खानू भारत को गरीबी से बहार निकाने में पदद करेंगे इस संसत में बनने वाले खानू देश की युवाओं के लिए महलाओं के लिए नए अवसरों का निर्मार करेंगे संसत का ये नया भवन नए भारत के स्रजन का आधार बने एक सम्रुत्य ससक्त और विशित भारत निति नयाय सत्य मर्यादा और करतजय पत्पर और ससक्त होकर चलने वाला भारत सम्विधान में नहित मौलिक करतव्यों का उदेश ये देश के प्रतेएक नागरिक को एक निरंतर अनोस मारक यानि की रिमाइंडर के रूप में यह बताना है कि सम्विधान ने विशेश रूप से उन्हें कुछ मौलिक अधिकार प्रदान किये हैं लेकिन नागरिकों को लोकतांतरिक आशरण और लोकतांतरिक व्यभार के बुनियादी मान दंडों का पालन करने की भी आउशक्ता है आए आपको बताते हैं 11 मौलिक करतव्यों में से दूसरा करतव्य कौन सा है दूसरा करतव्य है स्वतंतरता के लिए राष्ट्रिय आंधोलन को प्रेरित करने वाले उच्च आधर्शों को रिदय में संजोई रखे और उनका पालन करें हमारा देश इस वक्त अमरित काल मना रहा है प्रधान मंतरी ने कई बार करतव्यों के इस महतो को रिखांकित किया है शास्त्रों के उधारण से वे इस बात को समझाते भी है हमारी यहां सदियों से सास्त्रों में बार-बार इस बात का जिक्र किया जाता है आत्मनह प्रतिकुलानी परेशान नसमाचारेत यानि जो अपने लिए प्रतिकुल हो वो व्यहवार दूसरे किसी भी व्यक्ति के साथ न करें इस कार्थ यही है कि मानव अधिकार केवल अधिकारों से नहीं जुड़ा बलकि यह हमारे करतवियों का विशय भी है हम अपने साथ साथ दूसरों के भी अधिकारों की चिंता करें दूसरों के अधिकारों को अपना करतव्य बनाएं हम हर मानव के साथ समभाव और ममभाव रखें जब समाज में ये सहच्ता आ जाती है तो मानव अधिकार हमारे समाज का जीमन मुल्य बन जाता है अधिकार और कर्तव्य ये दो ऐसी पट्रियां है जिन पर मानव विकास और मानव गरीमा की आत्रा आगे बढ़ती है कर्तवे भी उतने ही आवशक है अधिकार और कर्तवे की बात अलग-अलग नहीं होनी चाहिए एक साथ ही की जानी चाहिए